नमस्कार, श्वागत है आप सभी का Decode इक्जाम में समिच्छा इदिकारी साइक समिच्छा इदिकारी परिक्षा के लिए हम लोग के चैनल पर लगातार कंपाइल वीडियोज आपको मिल रहे हैं इसी स्रंकला में आज हम 100 प्रस्णों का Mock Test solve करने जा रहे हैं जो कि जीव विज्ञान के प्रस्णों पर आधारित है और ये बहुत ही महत्पूर्ण प्रस्ण है और इनका एक अच्छा इस्तर है प्रस्णों का और सबसे बड़ी बात है कि सारे प्रस्ण हम solve करेंगे तो वो भी जो है आपका solve हो जाएगा तो वीडियो को आप Mock Test की तरह भी हल कर सकते हैं और उसके अलावा कम से कम दो बार इसका और revision करिएगा एक्जाम से पहले जिससे आपके biology के बहुत अच्छे questions त्यार हो जाएं बहुत सारे facts आपके त्यार हो जाएं और यह बहुत ही महत्पूर्ण है आपके आने वाले एक्जाम के लिए तो इसमें 100 प्रस्नों को पूरी ब्याख्या के साथ हल किया गया है आप अगर समिच्छा अरिकारी पर इच्छा के त्यारी कर रहे हैं तो आपको पता ही है कि Decode Exam की यह selected candidates हैं जिन्होंने यही कोर्स पढ़कर अपना सेलेक्शन लिया है 2021 में, 2016 में और अगर आप कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो सारी डीटेल यहां पर दी हुई है इस नंबर पर आप WhatsApp करके इन दोनों नंबरों में से किसी एक नंबर पर WhatsApp करके आपको लिखना क्या है? तो यह सारी गत्विदिया होती है उसके अलावा आप बिल्कुल सही समय है अगर आप टेसरी जॉइन करते हैं टेसरी जॉइन करना इस समय बहुत ही बेनिफीशियल है अगर आप टेसरी से जुड़ते हैं यह सबसे बड़ी ट्रस रंकला है जित्ते भी ऑनलाइन संस्थान इस समय है उनमें कोई भी ऐसा संस्थान नहीं है जो लगभग 50 टेस्ट आपको प्रोवाइट कर रहा हो और इस 50 टेस्ट में सभी तरह के टेस्ट सामिल है इंडिजुवल सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी है फूल टेस्ट भी है हिंदी के अलग है पूरे और करन्ट अफेर्स के भी अलग टेस्ट है तो इस तरह से एक बड़ी लगभग 4800-5000 प्रसनों की यह स्रंकला है और अगर आप इसको अच्छे से solve कर लेते हैं इसको अच्छे से तयार कर लेते हैं तो बहुत सारे प्रसन आपको यहीं से मिलने की संभावना है और इसमें व्याख्या सहित आपको PDF भी उसका उपलब्द करा जाता है व्याख्या सहित हलका आयप के माध्यम से आप देख सकते हैं जादा जानकारी के लिए आप आरो यारो टेस्ट लिख कर जो है इन दोनों में से किसी एक नंबर पर वार्टसेप कर दीजे और पूरी जानकारी आपको दी जाएगी समिच्छा दिकारी के तैयारी कर रहे है तो हमारी ये रामबार बुक जो हिंदी की है ये आपके पास होनी ही होनी चाहिए क्योंकि ये एक ऐसी बुक है जिसका कमपाइलेशन इस प्रकार का है कि 55 प्लस 60 मेशे आपके बहुत ही आराम से केवल आप 3 से 4 बार अगर इस बुक का रिवीजन कर लीजिए तो ये गारंटीड है कि आप 55 प्लस जो है निकाल ले जाएंगे क्योंकि इसमें जितने भी तरह के माटीरियल्स जो है कमपाइलेशन किया गया है उस अभी बहुत ही इस बुक के बारे में तो ये नंबर आपके सामने है इन पे आप बात कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हम अपने आज की साइंस बायलोजी के 100 MCQs का जो है कमपाइल्ड मॉक्तेश जिसमें हम लगातार जो है 100 प्रस्णों को हल करेंगे एक ही वीडियो में एक साथ और आप जो है जब इसको हल कर लें तो अपना स्कोर भी बताएं और अपना कमेंट में भी बताएं कि आपको प्रस्णों का इस्तर और उसकी व्याख्या कैसी लगी तो चलिए शुरूआत करते हैं पहला प्रस्ण आज का देखते हैं malaria parasite is a यानि malaria परजीवी क्या है एक जीवाणू है या एक विशाणू है या एक प्रोटो जोवा है या एक फंगस है या कवक है तो निशित रुप से एक आसान प्रस्ण है आप इसका जवाब दे सकते हैं malaria parasite इन में से क्या है तो इसका सही उत्तर क्या होगा malaria parasite एक प्रोटो जोवा है B option इसका correct होगा इसके बारे में और देखते हैं तो malaria rog plasma dm नामक एक प्रोटो जोवा से होता है जो कि एक क्या है परजीवी या प्रोटो जोवा है इसका जो वाहक होता है यानि carrier वो एक मादा एनाफलीज मच्छर है जिसके काटने से यह रोग एक वक्ति से दूसरे में फैलता है plasmodium के जीवन चकर की बहुत सारी अवस्थाएं होती हैं जिसको आपने पढ़ा भी होगा इन में से कुछ मनुष्य में यकरत में तथा RBC में कुछ मच्छर में पाई जाती है मनुष्य के लिए plasmodium की जो संक्रामा की यानि जो सबसे infective stage होती है उसको बिजार्यू जिया sporojoite कहते हैं यह question महतपूर है यह भी आपसे पूछा जा सकता है कि plasmodium की सबसे संक्रामा का वस्था को कहते हैं तो वो अवस्था होती है sporojoite की next question देखते हैं which of the following regions cells in the human body is involved in the controlling blood sugar level यानि मनुष्य में जो है जो blood sugar होता है रक्त सरक्रा होती है उसको नियंतरित करने में उसको नियंतरित करने में इन में से कौन सा जो है एक अंग involved होता है तो आपके सामने चार आपसन है putatory gland, hypothalamus isolate of langerhards जिसको हिंदी में हम langerhards की दीपिकाएं या दीप कहते हैं और चौथा आपसन है spleen जिसको हम तिल्ली या प्लीहा कहते हैं तो इसमें से सही उत्तर आपको बताना है कि कौन सा उत्तर इसमें से सही है तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों इसका सही उत्तर है isolate of langerhards या langerhards की दीपिकाएं ये कहां पर होता है तो इसके बारे में जानते हैं अगनास है जिसको हम pancreas कहते हैं कि ये mixed gland है यानि ये अंतासरावी और बहिसरावी दोनों प्रकार की होती इसमें अंतासरावी यानि इंडोक्राइन और बहिसरावी दोनों ही भाग होते हैं इसके अंतरासरावी भाग में ductless यानि बिना duct वाली ग्रंथियां होती हैं इनके समूख को ही हम langerhards की दीपिकाएं कहते हैं langerhards जो है एक scientist का नाम है जिनके द्वारा जो है इसको discover किया गया था तो उन्ही के नाम पर इसको isolate up langerhards कहा जाता है इनके द्वारा insulin एवं glucagon स्रावित होता है जो की हमारे blood में sugar को control करता है next question देखते हैं अगला तीसरा question हमारा यहाँ पर आपको चार बीमारियों के नाम दिये गए है उन्हें से आपको बताना है कि कौन सी एक बीमारी पुर्दूसित जल यानि जो है polluted water के कारण नहीं होती है ध्यान दीजिए गया पूछा गया है नहीं होती है तो dysentery हो गई जिसको आमा अतिसार या जो है अतिसार भी कहते हैं दूसरा पीलिया जो जुआइंडिस कहते हैं आंत्रजवर या टाइफाइड और चौथा जो है छै रोग या छम्या या ट्यूबर क्लोसिस तो इसमें से आपको एक उत्तर चुनना है जो polluted water यानी संदूसित जल या प्रदूसित जल के कारण नहीं होती है तो इसमें सही उत्तर क्या होगा इसका सही उत्तर होगा ट्यूबर क्लोसिस या छम्या या टीवी क्योंकि टीवी आप जानते हैं बैक्टीरिया से होने अले बीमारी है जो कि प्रदूसित जल के कारण नहीं होती है यह खासने छीकने में जो droplets होते हैं उसके कारण होती है तो dysentery, jointis और typhoid यह सभी जल जनित बीमारियां है और यह प्रदूसित जल के कारण होती है जबकि टूबर क्लोसिस एक बैक्टीरियल डिजीज है जो कि mycobacterium tuberculosis नामक जीवानों के कारण होता है और एक दूसरे के संपर्क में व्यक्ति जो है वायू के माध्यम से होता है नेक्स्ट कॉस्चन रेखते हैं विच वन एमंग दा फालोइंग एनिमल्स डज नॉट अंडर गो periodic moulting of their external body covering यानि जो है अपने सरीर का जो वाय आवरण होता है वाय काय या वाय कवच होता है उसको कौन जो है इसमें से नहीं उतारता है जिस तरह से आपने देखा है कि बहुत सारे जानवर जो होते हैं जैसे साप होता है तो अपनी केचुली उतारता है तो उसको हम malting कहते हैं तो कौन सा जो है इनमें से periodic malting नहीं करता है तो इसका सही उत्तर क्या होगा earthworm या केचुआ किस तरह सही होगा इसके बारे में हम जानते हैं केचुआ या earthworm के देभिति यानि यानि सीलोम कहते हैं का सबसे बाहरी लचीला तथा अकोसकी इस्तर क्यूटिकल होता है यनि सबसे उपर जो है क्यूटिकल पाया जाता है जिसका स्रावण इसके नीचे पाया जाने वाली EP dermis जो लेयर होती है इसकिन की उसके द्वारा किया जाता है इसमें समानांतर फैले एक कोलेजन फाइवर्स के दो इस्तर होते हैं इसी लिए या चमकीली वा हलकी पीली सी दिखाई देती है या एक रच्छात्मक आवरन के रूप में कार करता है और इनका आवरती निर्मोचन या periodic मॉल्टिंग जो है नहीं होती है Next question देखते है इसका मुख्यकार इनमें से कौन सा है यानि इसमें से कौन सा जो है छाल का काम है तो चारों एंसर्स आप पढ़ सकते हैं वीडियो को पाउस भी कर सकते हैं जब जरूरत पढ़े तो इसमें सही उत्तर क्या होगा इसका मुख्यकार है पत्तियों से पढ़ों के अनिभागों को खाद का परिवहन करना यानि transport food from the leaves to the other parts of the plant तो C option इसका correct होगा समवहनी पढ़े यानि vascular plant vascular plants कौन से होते हैं जिनमें जायलम और phloem पाये जाते हैं तो जायलम और phloem प्रारम से ही जो है vascular plants में उपस्थित होते हैं और जो secondary growth होती है पौधों की दुतियक ब्रद्धी दुतियक ब्रद्धी में पौधे कैसे बढ़ते हैं मोटाई में बढ़ते हैं इसके पश्चार जो है secondary जायलम और secondary phloem भी बनते हैं primary जायलम और primary phloem से तो secondary phloem आंतरिक छाल या इनर बार का भाग है जिसका मुक्यकार पत्तियों से पौधों के या भाग तक food का यानि खाद का ट्रांसपोर्ट करना है phloem में प्रवा हमेशा सुरोत से सिंक की ओर होता है सुरोतवा इस्थान होता है जहां भोजन का निर्माड होता है यानि पत्तियां या भोजन ज्यादा मात्रा में उपस्थित होता है next question देखते हैं जो AIDS बिसाडू के बारे में है AIDS is caused by the human immunodeficiency virus यानि HIV तो HIV क्या है इन में से यानि किस तरह का वायरस एक रिट्रो वायरस है एक लेंटी वायरस एक आर्बो वायरस है या एक इम्म्यून वायरस है तो चारों में से आपको सही options को चुनना है तो ये किस तरह का एक वाइरस है ये एक रेट्रो वाइरस है ये option यहाँ पर आपका correct होगा HIV human immunodeficiency virus एक तरह का रेट्रो वाइरस है जिसके द्वारा अत्यंत घातक रोग एड्स होता है एड्स का पूरा नाम आप सभी जानते है acquired immunodeficiency syndrome जिसका आर्थ है सरीर की रोग प्रतिरोधक छमता का छीड हो जाना और ये रोग जो है असुरिचित यौन संबंद blood transfusion जो असुरिचित तरीके से किया जाता है संक्रमित सुई के द्वारा इन्यानी injection अगर जो है किसी infected में लगा कर दूसरे को दे दिया जाए तो इन सब कारणों से जो है ये फैलता है next question देखेंगे the common edible mushroom is यानी जो सामानी रूप से खाय जाने आला मस्रूम है वो एक क्या होता है इन में से आपको बताना है तो इसका सही उत्तर क्या होगा c option इसका सही होगा tightly packed mycelium होता है mycelium आप जानते हैं फंगाई में होते हैं तो ये जो है tightly packed mycelium होता है जिसको हम हिंदी में क्या कहेंगे कसकर ठसा ठस भरे हुए कवक जाल c option इहाँ पर सही होगा सामान मसरूम जो खाया जाता है इसका वैग्यानिक नाम agaricus होता है या एक जो है मृतोब जीवी में त्रोब जीवी को क्या कहते हैं सैप्रोफिटिक कहते हैं तो ये मृत पदार्थों पर उगने वाला एक कवक है जो जंगलों में सडी गली पतियों लकडियों कूरे के ढेर गोबर आदी पर उखता है इसमें जो fruiting body होती है वो खाय जाती है जिसको हम उपर वाला भाग कहते हैं इस तरह से जो कुछ होता है ये खाय जाता है और इस को हम बेसीडियो कार्प कहते हैं इसके उपर वाले पार्ट को बेसीडियो कार्प एगरिसकर का एक वाईवी भाग है यानि ये एरियल होता है जो जमीन से उपर होता है तता यह भूमीगत दुईकेंदर की कवकजाल से निरमिद राइजों राजओंफ द्वारा विक्सित ह नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं इसका सही उत्तर क्या होगा? इंटेस्टाइन, C-Option यानि आत इसका सही उत्तर है उप्युक्त बिकल्पों में से चेहरा, भुजा, टांग की मास पेसियां कैसी होती है? रेखित पेसियां होती हैं इन्हें कंकाली पेसियां, डाहिक पेसियां यह एच्छिक पेसियां भी कहते हैं ये प्राया तंत्र का तंत्र के चेतन नियंत्रण में जन्तों की इच्छा नुसार कारे करती हैं और इन्हें प्रावस्थामक पेसियां यह एनि फैजिक टाइप आप मसल्स भी कहते हैं क्योंकि यह अंगों में दुर्तगामी परंतु अल्पकालीन गतियां उत्पन करती हैं लेकिन इसके उल्टा जो हमारे आत की पेसियां होती हैं अरेखित पेसियां होती हैं इनका संकुचन जन्तु की इच्छा पर निर्भर नहीं करता हैं यह हम चाहें तो अपनी आत की पेसियों को जानबूच कर सिकोड़ नहीं सकते हैं बलकि सरीर की कारिकी और इसके अंतावातवण से प्रभावित होकर ही यह काफी धीमी गति से और एक क्रम या ले में स्वतंत्र यंत्रवत जो है इसका जो है कॉंट्रेक्शन और रिलेक्शन होता है और ये पेसिया जो है अनैचिक होती है अनैचिक पेसियों का मतलब जो हमारी इच्छा से नियंतरित नहीं होती है अगला प्रसंद देखते हैं निमलिखित कत्नों में से कौन सा एक हिर्दय की ध्वनी के संदर्म में सही है तो हिर्दय की धुनी के संदर में इन में से कौन सा कथन सही है यह हमको देखना है तो सीधे मुत्तर की बात करते हैं उत्तर इसका होगा C option हर्ट साउंड्स आर काजड बाइ ओपनिंग और क्लोजिंग आफ हर्ट वाल्व यानि हिर्दय की धनिया होती है वो हिर्दय के वाल्वों के खुलने और बंद होने के कारण होती है इसके बारे में और फैक्ट्स जानते हैं हिर्दय की धनिया हिर्दय के वाल्वों के खुलने और बंद होने के कारण होती है दाएं और बाएं निले का आकुंचन एक साथ और आलिंदों के आकुंचन से अधिक तीवर होता है आकुंचन के समाप्त होने पर योही रुधर चापों से वापस आकर निले की ओर गिरता है ये जेब नुमा अर्ध चंदराकार कपाटों में भरता है जिसे कपाट अबेच्छा करते खलकी डप के ध्वनी के साथ बंद हो जाते हैं फिर इस आकुंचन के प्रारम होने पर पहले आलंद निलेई अर्था त्रीवलनी ट्राइकस्पिट वाल्व और द्रीवलनी यानि बाईकस्पिट वाल्व जो है एक लब की ध्वनी के साथ उत्पन करते हुए बंद हो जाते हैं फिर अदिक्तम निवली आकुंचन के दबाओं से दोनों धमनी चापों के अर्थ चंद्राकार कपाट खुल जाते हैं और निलेईों का रुधिर इन चापों में पंप होता तो यह पूरी कारविधी हो गई किस तरह से हार्ट कार करता है और यह ध्वनी होती है इसको लब लब अव डब जैसी ध्वनी सुनाई देती है और यह जो है डाक्टरों द्वारा जो स्टैटोस्कोप प्रियों किया जाता है उसके द्वारा ही जो इसको सुना जाता है next question देखेंगे हम which one among the following organs in human is not involved in ill-excitation of immune response यानी इसे मानों के निमलिखित अंगों में से कौन सा एक प्रतिरच्छी अनुकरिया के प्रकासन में सामिल नहीं है यानी जो हमारा प्रतिरच्छा तंत्र की जो अनुकरिया होती है उसमें इसमें से कौन सा सामिल नहीं है तो इसमें सामिल नहीं है मस्तिस्क चलिए इसके बारे में और फैक्ट्स जानते हैं हम जो है तो लसी का तंत्र जिसको लिम्फाइटिक सिस्टम कहते हैं जिस तरह से जो है हमारे सरीव में ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है उसी का पार्ट होता है लिम्फाइटिक सिस्टम ये भी जो है परिसंचरन तंत यानि सर्कुलेटरी सिस्टम का ही एक भाग होता है लिम्फ के जो रुधिराणू होते हैं RBC की भाती उत्कों की मरम्मत और पतिरच्छा तंत्र यानि इम्यून सिस्टम के अंतरगत रोगोत पादक पदार्थों, जीवाड़ों और विसाड़ों आदि को नश्ट करते हैं यानि इनका मुख्यकार क्या है जो बाहर से जो भी हमारे सरी में बिमारी फैलाने वाले और्गनिजम है चाहे वो बैक्टिरियां हो, चाहे वारस हो, चाहे कोई और इन्टिटी हो, उनको जो है ये नश्ट करता है लसीका तंत्र या लिम्फैटिक सिस्टम, लसीका और लसीका को सिकाओं यह वाहनियों के तरिक्त लसीका उतक के बने अंग होते हैं लिंफ नोड्स, लिंफ नोड्यूल्स, स्प्लीन, थाइमस ग्लैंड, टॉंसिल्स तथा रेड बोन मैरो, ऐसे ही अंग होते हैं नेक्स्ट कोस्चन देखते हैं, ज्वाइंडिस यानि पीलिया, पीलिया जो है मनिस्व में किस के परिणाम स्वरूप होता है पीलिया की जो कंडिशन होती है, जो पीलिया की विमारी होती है, शरीर में पीलापन दिखने लगता है, वो किस कंडिशन में होता है तो इसका सही उत्तर क्या है, इनकंप्लीट मेटाबॉलिस्म आप बाइलिरूबिन, यानि बिलिरूबिन के अपूर उपापचे के कारण ये कंडिशन आती है पीलिया के बारे में और जानते हैं, जो आइंडिस क्या है, एक घातक रोग है, जिससे हमारा लिवर, यानि यक्रत प्रभावित होता है इस रोग में बिलिरूबिन के अपूर उपापचे के कारण ये क्रत को स्काई, यानि लिवर सेल्स, बलड से बिलिरूबिन को ग्रहन नहीं कर पाती है अता पीला बिलिरूबिन जो होता है, ये रुधिर में ही रहकर पूरे सरीर में फैल जाता है और इसमें तवचा हुआ हमारी आखें पीली पड़ जाती है उप्युक्त उप्चार के अभाव में रोगी की मृत्यू भी हो सकती है नेक्स्ट कोस्चन देखते हैं विच पार्ट आप दा सैफ्रन प्लांट यानि केसर के किस पार्ट से हम मसाला यानि जो स्पाइस सैफ्रौन होता है यह प्राप्त करते हैं तो केसर हमको कैसे प्राप्त होता है कई बारी कोस्चन आ चुका है विभीन एक्जामस में इसका सही उत्तर क्या है? ड्राई स्टिगमा, सुस्क वर्तिकाग्र से हमको केसर प्राप्त होता है क्रोकस सेटाइवस जो इसका बॉटनिकल नेम है, इसका साधारन नाम सैफरोन या केसर होता है यह इरिडियसी कुल का पौधा है और वह पौधे के पुस्प के सुखे हुए इस्टिगमा तथा इस्टाइल के उपरी भाग से प्राप्त किया जाता है इसका अपयोग मुकता मसालों के रूप में होता है next question देखते हैं, O और AB blood group वाले माता पिता है, कोई भी इसमें से माता कोई भी पिता हो सकता है तो उनकी संतानों में इन में से कौन सा संभावित रक्त समू होगा यानि इन में से कौन से blood groups है, जो O और AB parents के children's में पाए जा सकते हैं तो इसका सही उत्तर क्या होगा A और B अगर O और AB से हम करेंगे इनका आपस में मेटिंग होगी तो A या B बलड गुरूप के बच्चे होंगे इसको समझने के लिए हम थोड़ा सा इस चार्ट को समझते हैं अगर जैसे हम कहें O और O माता पीता हैं तो संभावित क्या होगा केवल O होगा लेकिन इसमें A, B या AB बलड गुरूप नहीं हो सकता है A into A condition है तो O या A दोनों हो सकता है लेकिन इसमें B और AB नहीं होगा इसी प्रकार B into O या B into B है तो क्या-क्या संभावित होगा O भी संभावित होगा लेकिन AB और A इसमें असम्भाव होगा तो इसी तरह से पूरा चार्ट है यह चार्ट जो है मैंने आला आपको बलड सर्कुलेट्री सिस्टम में पढ़ाया भी है वहाँ आप आप डिटेल से इसको समझ सकते ही कि यह किस कारण होता है चेहरे के घाओं से अत्यधिक रक्त्सराव किस कारण होता है आप देखते हैं कि अगर हमाई चेहरे पर किसी वज़य से कोई घाओ होता है तो बहुत ज़्यादा खून बहता है बाकी सरीर के अंगों की अपेच्छा तो इसका कारण क्या हो सकता है यह हमको बताना है तो इसके कारण क्या है इसकी प्रचुर समवहनता के कारण यानि और इट्स रिच वैस्कुलरेटी चेहरे और खोपड़ी के आसपास रक्त वाहनियों यानि बलड विसल्स की अधिक्ता होती है इसकी प्रचुर समवहनता के कारण ही चेहरे के घाओं से अधिक रक्त्सराव होता है next question देखते हैं कपड़े के टुकड़े पर धब्बे हटाने के लिए तीन पक्विड लाइपेज कौन कौन से लाइपेज है, ट्रिपसिन है और मलेज है, इनका गोल तयार किया गया है, इन तीनो एंजाइम्स जो है प्रक्विड जो है, इंगलिस में क्या कहलाता है, एंजाइम कहलाता है तो इन तीनो एंजाइम्स के गोलो में से केवल लाइपेज पूरी तरह से धब्बे हटा पाया यह इस बात का सूचक है कि धब्बे पढ़ने का कारण क्या है यह धब्बे क्यों पढ़े होंगे क्योंकि इसको केवल लाइपेज ही हटा पाया तो इसका सही उत्तर क्या होगा यह धब्बे किसके कारण पढ़े थे आयल या तेल के कारण तेल यहाँ पर लिखावना चाहिए था तो आयल के कारण जो है ये दब्बे पड़े थे विभिन प्रकार के तेली या आईली स्नेकी मोम वाले यानि वैक्सी कार्बनिक पदार्थ लिपिट्स की स्रेडी में आते हैं और लाइपेज लिपिड पाचक एंजाईम है यानि लाइपेज जो है किसको डाइजेस्ट करता है लिपिड्स को और ये सबी क्या है लिपिड्स है तो लाइपेज के जो है क्या करेगा तेल के दब्बो को ही हटा पाएगा अगला कुश्चन देखते हैं मनुस में पेसी क्रिया के बाद थकान निमलिखित में से किस एक रसायन के निकलने से आती है यानि हम जब कोई भी मेहनत का काम करते हैं दोड़ते हैं भागते हैं उसके बाद हम देखते हैं कि हमारे बहुत ज़्यादा शरीर में पेसीयां ठक जाती है और उसके बाद ये होता कि बिना आराम किये हम आगे काम नहीं कर सकते हैं उस condition में क्या होता है, हमारे सरीर में, हमारी muscles में एक chemical का deposition हो जाता है, तो वो कौन सा chemical है, यह हमको चारो options में से देखके बताना है, तो आसान question है, निश्चित रुप से आपने पढ़ा होगा इसको, यह होता है, lactic acid के कारण, D option यहाँ पर correct है, यदि पेसियों को कुछ समय त जमता धीरे-धीरे कम हो जाती, ऐसी इस्तिती में glucose का incomplete consumption होता है, और इसके अधूरे जारण से पेसी तंतुओं में lactic acid बन जाता है, अंत में lactic acid की अधिक मात्रा में जम जाने से आकुंचन नहीं हो पाता है, इसी को ठकान या fatigue कहा जाता है, चलिए next question देखते हैं, Oral Rehydration Therapy is recommended for patients suffering from, यानि किस condition में हमको मुख के द्वारा पानी पीने के लिए, रिहाइडरेट करने के लिए body को कहा जाएगा, चाहे, अब ये चार conditions दी हैं, या तो आपको TB हो जाए, टिबर क्लोसीज, या टिटनेस हो जाए, या टाइफोाइड हो जाए, या कालरा हो जाए तो निश्चित रूप से आपको समझ सकते हैं कि किस एक बिमारी में हमारे सरीर में पानी की बहुत जादा कमी हो जाती है, किस के किस बिमारी में होती ही, कॉलरा या हैजा में, D-Option इसका correct होगा हाजा क्या है, एक संक्रामक जो है आंतसोध है, जो की वाइबरियो कॉलरी नामक जीवाणू के कारण होता है, मनिसमें इसका संचरण इस जीवाणू द्वारा दूसित भोजन या पानी को गरहन करने के माध्यम से होता है, इसमें रोगी को पहले पतले दस्त होते हैं और 12 गंटे में या अगहात की अवस्था में पहुंच सकता है, यानि सरीर से जो है डिहाइडरेशन हो जाता है, पानी जो है निचुड़ जाता है, यदि रोगी को जो है ओरल रिहाइडरेशन थरेपी नहीं दी जाएगी तो उसकी मृत्यू भी हो सकती है, नेक्स्ट कोश्चन हम कैसे करते हैं, एट्स का परिक्षण हम एलाईजा टेस्ट के द्वारा करते हैं, एक अथरी हो गया, पलेग का पता लगाना है तो हम क्या करेंगे, वेस्टन इस्टेन परिक्षण करेंगे, टाइफॉइड के परिक्षण के लिए विडाओल टेस्ट यूज किया जाता है और tuberculosis के लिए इनमें से Montux text यूज़ किया जाता है तो B option यहाँ पर हमारा correct होगा यहाँ पर फिर से इसको लिख दिया गया है अब इसको दुबारा repeat कर सकते हैं देख सकते हैं सही से Next question देखते हैं Which are the following organelles of a cell is या are involved in photosynthesis एक कोसिका में कौन कौन से कोसिकांग प्रकास संसलेशन या photosynthesis में सम्मलित होते हैं यानि एक सेधिक भी हो सकते हैं और इनमें से केवल एक ही हो सकता है तो absence के अनुसार तो एक ही है कौन सा है इसमें से chloroplast आप जानते हैं chloroplast में photosynthesis की क्रिया होती है हरित लवक या chloroplast हरे रंग का प्लास्टीड या लवक होता है इसकी खोज वैग्यानिक सिमसर ने की थी इनमें chlorophyll नामक हरे वरणक पाया जाते हैं ग्रीन पिगमेंट्स होते हैं इसी कारण पतिया वा पौधों के उपरी भाग हैं वो हरे दिखाई देते हैं हरित लवक के द्वारा ही पौधों में फोटो सिंतेसिस की क्रिया होती है और विभिन प्रकार के कार्बो हाइड्रेट्स बनते हैं नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं वेज़ आप दे फालोइंग स्टेटमेंट्स आर करेक्ट इन हनी बीज हनी बी यानी मदुमक्खियों के बारे में इन में से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं यह आपको बताना है तो जो है मेल्स आर हैपलाइड वर्कर सार इस्टेलाइल एंड डिपलाइड क्वीन जबलफ फ्रॉम डिपलाइड लारवा दैट फेड अन रॉयल जली हनी is collected made by males अब इसमें से हमको बताना है कि कौन कौन से हनी बी के बारे में सही स्टेटमेंट है तो पहला जो होता है मेल्स कैसे होता है हैपलाइड होते है यानि उनमें जो क्रोमोजोम होता है वो हैपलाइड होता है Workers जो होते हैं जो उसमें स्रमिक मक्हियां होती है वो sterile होते हैं यानि वो बंध होते हैं और उनमें जो क्रोमोजोम होता है वो deployed होता तो ये भी statement सही हो गया Queen develops from deployed larva that fed on royal jelly जो रानी मदमक्ही होती है वो royal jelly पर पोसित होते हुए दुईगडित लारवा से विक्सित होती है तो ये भी कथनया पर सही हो गया और honey is collected या made by males ये गलत है तो इसके बारे में सही उत्तर क्या है मदमक्ही या honey भी एक सामाजिक मक्ही है इसकी कालोनी में तीन प्रकार के सगस होते हैं एक को हम लोग रानी मक्ही कहते हैं स्रमिक होते हैं कुछ जो है और उसके बार मेल या नर होते हैं इनमें नर का निर्माण रानी के द्वारा दिये गए अनिसेचित नंडो यानि हैपलाइट से होता जबकि अन्य दोनों कौन कौन से स्रमिक हो गए और रानी हो गए ये जो है निसेचित या डिपलाइट से विक्सित होते हैं नर तथा रानी जनन योग होते हैं यानि ये फटाइल होते हैं ये फिर से प्रजिनन कर सकते हैं लेकिन जो स्रमिक इसमें से वर्ग होता है मदमक्यों का वो इस्टेराइल होते हैं इनमें प्रजनन की छमता नहीं होती है नर्मक्यों का एक मातकार है रानी का निसेचन करना और सहथ के संग्रहवा निर्माण का कार जो है स्रमिक मक्यों द्वारा किया जाता है तो मुझे लगता है कि अब आप पूरी बात समझ गया होंगे जो इस प्रस्न में पूछी गई थी Which are the following pairs of vectors and disease यानि वाहक और उनसे होने वाले जो रोग हैं वो correctly matched हैं या नहीं है तो चलिए options देखते हैं सबसे पहले है एनाफ्लीज एनाफ्लीज जो है क्या malaria cause करता है बिल्कुल सही answer है एडीज एजिप्टियाई ये क्या है इससे चिगनगुनिया होता है ये चिगनगुनिया का वाहक है ये भी सही दिया हुआ है सी सी फ्लाई क्या ये phyleriasis या phyleria disease cause करता है तो ये गलत है और खटमल के द्वारा जो है sleeping sickness या निद्रा रोग नहीं होता है तो इस तरह से केवल एक और दो यानि B option हमारा यहाँ पर correct होगा आप इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं एनाफ्लीज से malaria होता है ये तो हमने देख लिया साथ में एडीज, एजिप्टी से जो है चिकनगुनिया होता है एनाफ्लीज जो है ग्रामीड छेतरों में file area cause करता है जो file area का वाहक है वो इसके द्वारा जो है transmit होता है और CC fly इससे जो है क्या होता है निद्रा रोग होता है अगला प्रसन देखते हैं यहाँ पर चार options दिये हैं और उसमें से आपको देखना है कि कौन-कौन से options या कौन-कौन से statements यहाँ पर सही है तो पहला है कि सभी echinodermates are not marine यानि सभी जो echinodermates होते हैं वो समुद्री नहीं होते हैं इस पंज जो है अनन्य रूप से यानि बिलकुल यह marine ही होते हैं समुद्री ही होते हैं इंसेक्ट are found in all kinds of handset जो इंसेक्ट होते हैं वो सभी प्रकार के जो है आवासों में पाए जाते हैं और जो नर्वानर होते हैं इनकों primates कहते हैं और arboreal या ब्रच वासी होते हैं ब्रच पर निवास करते हैं अब इन में से हमको देखना है कि कौन कौन से सही हैं तो इसका क्या उत्तर सही होना चाहिए इसमें जो है तीन और चार हमारा सायोगा कीट सभी प्रकार के आवासों में पाए जाते हैं और कई नर्वानर गण या जिनकों primates कहते हैं ये ब्रच वासी होते हैं तो B option यहां हमारा correct है चलिए इस प्रस्ण का जो है explanation देखते हैं इकाइनो डर्मेटा जो संग है इसके अंतर के जितने भी जातियां है वो सभी समुद्री होती हैं और संग पोरी फेरा के सरदस्यों को क्या कहते हैं इस पंज कहते हैं ये जली अधिकान समुद्री पत्थरों सिलाओं और अन जन्तूओं के खोलों पर लकडी के टुकडों पर चिपके हुए निर्जीव सी अपब्रद्धियों यानि आउट ग्रोड्स के रूप में होते हैं और ये अनन्य रूप से समुद्री नहीं होते हैं कीट जो होते हैं इंसेक्ट भूमी पर हवा में जल में सभी प्रकार के हैबिटेट्स में आवासों में पाये जाते हैं नरवानरगर्ण यानि प्राइमेट्स के कई सदस से ब्रच्छवासी या आर्भोरियल होते हैं अगला प्रसंद देखते हैं यहाँ पर दो लिष्ट दी हुई हैं एक में मॉलिकूल्स दी हुए हैं दूसरे में उससे क्या प्रोडक्ट जो है पाचन के उत्पाद बनते हैं इसको हमको सुमेलिट करना है तो सुरुवात करते हैं सबसे पहले बात करते हैं प्रोटीन तो प्रोटीन से क्या बनता है प्रोटीन का जब डाइडेशन होता है तो लाश्ट में क्या बनता है अमीनो एसिट्स बनते हैं उसके बाद हमारा बी आप्सन है कार्बो हाइडरेट कार्बो हाइडरेट से क्या ब तो इस तरह से हमारा D option यहाँ पर correct होगा एक बार फिर से इसको देख लिए प्रोटीन से अमीनो एसीड्स, कार्वो हाइड्रेट्स से मोनो सेकराइड्स, न्यूकलिक एसीड्स से नाइट्रोजिनस बेस और पेंटेस सुगर और लिपिट्स से जो है फैटी एसीड और गिल्स चाहिए, कोलेस्टराल का निमनिस्तर होना चाहिए, यह हमेशा हम लोग पढ़ते रहते हैं कि कोलेस्टराल जो है उसका एक लो लेविल होना चाहिए, HDL यानि हाई डेंस्टी लिपिड जो है इसका इस्तर जो है कैसा होना चाहिए, उच होना चाहिए, यह भी सही है, उच V और दो जो है यहाँ पर सही हैं कोलेस्ट्रॉल की मातरा अधिक होने पर यह है रुधिरवानियों यानि ब्लड वेसल्स के भीतरी इस्तरों पर एकत्रित होकर ठोस परत या प्लैग बना लेती है जिससे आगे चलकर दिल का दौरा या जिसको हर्ड श्ट्रोक कहते हैं पढ़न बढ़ जाता है जो अंत्रता हिर्दय रोग वा हिर्दय घहात यानि स्ट्रोक के तरिक्त मस्तिक्स कीड्नी वा अन्यंगों में भी गंबीर रोग का कारण बनता है इन पपड़ियों के कारण ब्लड वेसल्स में जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बाधित हो जाता है और लगु गल्प ए जो है इसका सही है अगला प्रसन देखते हैं जो इसमें चार स्टेट्समेंट्स दिये हैं वो भी किसके बारे में DNA के बारे में तो इसमें कौन कौन सा सही है उसको हमको यहां से इसका चैन करना है एक एक करके हम इसका परिक्षन करते हैं DNA is the hereditary material for all living organisms यानि DNA जो ह सभी जीवधारियों में अन्वानसिक पदार्थ के रूप में पाया जाता है क्या ऐसा जरूरी है ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है तो पहला statement हमारा incorrect हो गया all segments आप DNA code for synthesis आप protein DNA के सभी खंड जो है protein synthesis के लिए coding करते हैं ये भी बिल्कुल आवश्यक नहीं है कि ऐसा हो nuclear DNA is double helical with two nucleotide chain which run anti-parler ये बिल्कुल सही statement है इसके बाद DNA is also found in mitochondria तो mitochondria में DNA पाया जाता है ये भी statement बिल्कुल सही है तो इस तरह से हमारा B option यहाँ पर correct होगा इसके बारे में थोड़ा सा और जानते हैं केंद्रक अर्थात नाभिक या nucleus के अतरिक्ट mitochondria और chloroplast में भी DNA पाया जाता है नाभ की DNA जिसको हम nucleus nuclear DNA कहते हैं ये anti-parler चलने वाले दो nucleotides chains का से double helical format में होता है सभी जीविजियों का अ कुछ viruses में पाया जाता है DNA के अधिकांस भाग protein के sensation को coded नहीं करते हैं इसी और जो भाग जो है coding नहीं करते हैं protein synthesis के लिए उनको non-coding DNA कहा जाता है अगला प्रसंदेखते हैं अगला प्रसंदेखते हैं among the given nutrients milk is a poor source of यानि milk से हमको सबसे कम इनमें से क्या प्राप्त होता है यानि दूद जो है उससे सबसे कम इनमें से कौन सा nutrient हमको प्राप्त होता है तो दूद में calcium होता है ठीक ठाक amount में protein भी होता है और carbohydrate भी होता है लेकिन vitamin C जो है दूद में नहीं होता है या बहुत ही कम मात्रा में जिसको हम negligible amount कहते है उसमें पाय जाता है तो इसका D options होगा प्रती 100 ग्राम दूद की मात्रा में calcium लगभग 113 mg protein लगभग 3.2 ग्राम carbohydrate लगभग 5.3 ग्राम होता है जबकि vitamin C जो है नगर्ण होता है इसलिए D options जो है इसका correct होगा अगला प इस्तंधारी नहीं है तो इस सभी समुद्री जीव हैं आप जानते हैं तो इन में से कौन सा एक इस्तंधारी नहीं है ये हमको बताना है तो dolphin इस्तंधारी होती है सील भी इस्तंधारी होती है और whale ये भी एक महमल होता है रेकिन सार्क जो है ये क्या है ये एक इस्तंधारी नहीं है, सार्क क्या होती है, बेसीकली सार्क जो है, एक मछली होती है, सार्क एक समुदरी cartilaginous फिस है, यह इस्तंधारी नहीं है जबकि तीनों अन्य विकल्ड जो है mammals की स्रेडी में आते हैं, अग्ला question देखते हैं, निमलिखित कोसिकांगों में से कौन सा एक अर्ध पारिगम यानि सेमी पारिमेबल और्गनेल है सेमी पारिमेबल का मतलब आप जानते हैं जो कुछ पडार्थों को आरपार आने देने में मदद करता है तो इसमें से हम आपसंस पर ध्यान देते हैं अगर हम सेल मेंब्रेन की बात करें तो सेल मेंब्रेन और प्लाजमा मेंब्रेन ये दोनों ही सेमी पारिमेबल होता है नेचर में तो इसका सही उत्तर क्या होगा ए और बी यहाँ पर दोनों ही जो है आपसं हमारे ठीक है तो प्लाजमा जिल्ली या कोसिका जिल्ली यानि प्लाजमा मेंब्रेन और सेल मेंब्रेन जो है सेमी पर्मेबल जिल्लियां होती है जो प्रतेक सजी कोसिका के जीवदरवे को घेर कर रखती है इसका निर्मार तीन लेयर्स में होता है इसमें बाहरी और भीतरी परते प्रोटीन द्वारा बनी होती है और मध्य वाली जो परत होती है इसका निर्मार लिपिड या वसा के द्वारा होता है अगला प्रस्ण देखेंगे निमलिखित में से कौन सा एक पसू इस्तंधारी है यानि इन में से कौन एक मैमल है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, घडियाल, प्लाइटीपस और हौन बिल तो ये प्रस्ण जो है आपने निश्चित रूप से पढ़ा होगा क्योंकि ये अपवाद सुरूप भी एक्जामपल दिया जाता है मैमल का तो इसमें से जो प्लाइटीपस है ये एक अपवाद है ये जो है एक अंडा देने वाला इस्तंधारी जिसके बारे मैं आपने पहले पढ़ा होगा तो ये इस्तंधारी ही है लेकिन इसकी एक और विशेष्टा है कि एक अंडा धेने वाला यानि एग लेंग मैमल है जो की मोनो ट्रिमेटा ओर्डर का एक सदस है ये प्रोटोथीरिया सब क्लास में आता है और ये प्राया आश्टेलिया तथा नियूगिनी में पाया जाते हैं इनमें सिसु का जन्म अंडे से होता है जो की इस्तंधारी का एक लच्छन नहीं है इनमें टीट्स का भाव होता है इनमें दुख्द गंदियां स्वेद गरंतियों से ही व्यूत्पन होती है यानि डिराइव होती है और प्रजनन काल के दोरान मादा के उदर के पास एक वि पत्तागोभी से प्राप्त नहीं किया जाता है तो बहुत सारे जो है वेजिटेबल्स दी है जिसमें से एक आपको बताना है जो की कैबेज या पत्तागोभी से नहीं प्राप्त होता है तो इसका सही उत्तर क्या है लेट्यूस लेट्यूस जो है पत्तागोभी से नहीं प् इसके अंतरकत क्या क्या आता है ब्रॉकली आता है केल आता है कोहल रूबी आता है जबकि लेट्यूस जो है एस्टरेसी फैमिली का जो है सदसे है और इसे वन पत्ता वो भी से प्राप्त नहीं किया जा सकता है अगला प्रसंड देखते हैं कैक्टर्स के बारे में दो कतन दीये हुएं आपको तो कैक्टर्स के बारे में इन दोनों कतनों पर विछार करके इसमें से कौन कौन से कतन सही है ये बताना है तो इसकी जो पतियां होती है वो reduce होके क्या बन जाती है कंटक या काटे बन जाते है तो बिल्कुत सही है क्योंकि एक मरसुली है और वहाँ पर इसमें विसेश प्रकार का adoption हो जाता है दूसरा हमारा statement है the stem does the photosynthesis यानि इसका जो तना होता है वो प्रकास translation करता है क्योंकि पतियां पहले ही spine में modify हो चुकी है तो तना जो हरा होता है वो प्रकास translation करता है यह एक और दो दोनों ही option यहाँ पर correct है तो C जो है मारा यहाँ पर options में से सही है cactus की पतियां modify होकर काटों में बदल जाती है जिससे इन में सुस्क बाता वरण के प्रती uncoolता विक्सित होती है पतियों के इनपसिती में इसका जो तना होता है stem होता है वो photosynthesis करता है अगला प्रसंद देखेंगे एक घोड़ा और एक गधा जनन के दोारा खचर पैदा करते हैं खचर को हम लोग क्या कहते हैं इंगलिस में mule कहते हैं जो की horse और डंकी के breed से आपस में जो breeding होती है horse और डंकी की तो उससे क्या बनता है? mule बनता है और एक अनूरवर यानि एक sterile है पसू है ये घोड़े और गधे की निमलिखित में से कौन सी भिवनता के कारण ये sterility होती है यान उनमें कौन सी ऐसी भिवनता पाई जाती है जिसके कारण जो है जो mule होता है वो sterile होता है या infertile होता है तो इसका सही option क्या है? इसका C option जो है correct है उसमें क्योंकि दोनों की species अलग है गधे और घोडे की जाती में भिनता होने के कारण इनसे उत्पन खचरों में अनुर्वर्ता या infertility पाई जाती है अगला प्रसंद देखते हैं the major combustible component of gober या cow dung gas is gober gas का जो है सबसे प्रमुक घटक जो दाह घटक होता है जिसका दहन होता है वो कौन साइन में से methane, carbon dioxide, hydrogen या propane इनमें चार options में से आपको सही option चुनना है तो इसका सही option क्या हो जाएगा methane, a option जो है इसमें correct है gober gas को biogas भी कहा जाता है इसके प्रमु दाह घटक या combustible component methane है जिसकी मात्रा लगबग 50 से 75 प्रिस्टत तक इसमें होती है gober gas, gramid इलाकों में इधन के रूप में भोजन पकाने तथा प्रकास की विवस्था करने में उप्योगी होता है अगला प्रसन देखते हैं हल्दी के किस भाग से हल्दी powder हम प्राप्त करते हैं चार आप्षन आपके सामने है सुखाया हुआ प्रकंद यानि rhizome, सुखाया हुआ root या dried root सुखाया हुआ फल जिसको dried fruit कहेंगे इंगलिस में या seed, इन चारों आप्षन में आपको तै करना है कि जो जो हल्दी होती है जिसको हम खाने में यूज करते हैं तो वो powder कहां से प्राप्त होता है यानि हल्दी के पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? dried rhizome जो इसका rhizome है जो इसका भूमिगत तने का modification होता है सुखाया हुआ प्रकंद उसी से पीस कर हल्दी प्राप्ट की जाती है हल्दी जिंजी बरेसी family का एक पौधा है इसका बॉटनिकल नेम कुरकुमा लॉंगा है और इसका प्रकंद होता है राइजोम होता है यह रूपांत्रित भूमिगत तना होता है जिसे सुखा कर तथा पीस कर हल्दी पाउडर हम प्राप्ट करते हैं अगला प्रसंद देखते हैं तो ये प्रसंद थोड़ा सा ट्रिकी है इसको ध्यान से हम पढ़ते हैं तो समझ में आएगा इसमें breeding के बारे में उसकी परिभासाएं दी हैं कि किस तरह की breeding में क्या होता है इन breeding या अंतह प्रजनन क्या होता है एक ही नसल की एक दो पीडियों के लिए अधिक निकट सम्मंदित जन्तुओं का संगम क्या in breeding कहलाता है तो ये उत्तर जो है ये statement सरासर गलत है बही प्रजनन या out breeding क्या होता है एक ही नसल के बिना किसी सामान पूरवज के चार छे पीडियों के लिए आसम्मंदित जन्तुओं का प्रजनन बही प्रजनन कहलाता है ये भी उत्तर यहाँ पर गलत दिया तो ये भी दोनों ही गलत है C देख लेते हैं जिसको हम cross breeding कहते हैं एक नसल के ही स्रेश्ट नर और दूसरी नसल के स्रेश्ट मादाओं के बीच संगम ये जो है cross breeding कहलाता है और out crossing जिसको बही संकरन कहते हैं तो संतती को इसमें जो है बही संकर या out cross कहते हैं तो D option भी सही है तो इस तरह से इस प्रस्ण में एक और दो यानि A और B दोनों ही जो है गलत है A की ही नसल की 4-6 पीडियों के लिए अधिक निकट संबंधित जन्तूओं का संगम या मेटिंग अन्ताह प्रजिनन या in breeding कहलाता है जबकि हमारे statement में क्या दिया था कि एक दो पीडि इसमें एकी ही नसल के स्रेष्ट नरोवा मादाओं के संगम के फलसरूप जो होमो जाइगस गुड उत्पन होते हैं अन्ताह प्रजिनन सुद्ध नसल की प्राप्ती में सहायक होती है फिर वही पर बात करते हैं बही प्रजिनन या आउट ब्रीडिंग की तो इस प्रिक्रिया के अंतरगत एकी ही नसल के या भिन नसल के चार-छे पीडियों तक बिना किसी सामान पूर्वज के आसंबंधित जन्तूओं के मध्य में प्रजिनन होता है इसलिए बिकल्प ए और दो दोनों ही गलत थे अगला प्रसंद देखेंगे निमलिखित में से कौन सा एक जानवर सबसे बड़े बच्चे को जन्म देता है चार आपसन आपके सामने हैं हाथी, ब्लू वेल, गैंडा या दर्याई घोडा यानि एलिफैंट, राइनोसौरस, ब्लू वेल या हिप्पो पोटैमस तो चारो ही बड़े जानवर हैं लेकि सबसे बड़ा जो है इसमें बच्चे को कौन जन्म देता है यह आपको बताना है तो इसका सही उत्तर क्या होगा, C option सही होगा, ब्लू वेल ब्लू वेल संसार का सबसे बड़ा जन्तु है जिसकी लंबाई 100 फीट तथा वजन 180 टन तक होता है यह जन्तु संसार में अन जन्तुओं की तुलना में सबसे बड़े बच्चे को जन्म देती है जिसकी लंबाई लगबग 25 फीट तथा वजन लगबग 3 टन तक होता है next question देखते है which are the following plants यानी नीचे दिए गए plants में किसको एक living fossil या जीवित जीवास्म के रूप में जाना जाता है तो इसमें चार आपसन आपके सामने हैं इफेडरा, साइकस, गिंगो या एडि एंटम तो एडि एंटम, जिंगो, साइकस, इफेडरा इन चार में से आपको सही उत्तर का चैन करना है तो यहाँ पर सही उत्तर क्या होगा? C option सही होगा गिंगो जो है इसको ही living fossil या जीवित जीवास्म कहा जाता है अब जीवित जीवास्म जो term है इसका क्या मतलब होता है? तो जीवित जीवास्म उन जीवित जातियों को कहते हैं जिनकी उत्तर पत्ति लाखो करोडों वर्स पूर हुई थी और तब से आज तक उनमें कोई भी परिवर्तन जिसको हम जय विकास कहते हैं नहीं हुआ मतलब जैसी वो सुरुवात में उत्पन हुई थी आज तक वैसी ही है जिंगो बाइलोबा एक ऐसा ही पौधा है जो ट्राइसिक पिरियेड में उत्पन हुआ था और आज भी जीवित तथा आपरिवर्तित है नेस्ट कोस्टन देखते हैं हौपकन इंस्ट्टूट मुंबई किसके उत्पादन के संदर में अपने कार के लिए जाना जाता है तो इसका सही उत्तर क्या होगा प्लेग का टीका टिकनेस का या पोलियो का टीका या लेपरोसी का टीका इनमें से आपको सही उत्तर चुनना है तो इसका सही उत्तर क्या होगा प्लेग वैक्सीन या प्लेग टीका प्लेग टीका के लिए इसको जाना जाता है हॉफकिन इंस्ट्यूट मुंबई की स्थापना 1899 में हुई थी इसका यह नाम प्लेग टीका के खोज करता डॉक्टर डबलू एम हॉफकिन के नाम पर रखा गया था डॉक्टर हॉफकिन ने अपने द्वारा विक्सीन प्लेग टीका की छमता हुआ इससे सुरच्छा की जाचेतू क्लीनिकल ट्रायल जो है खुद पर किये थे अगला प्रसन देखते हैं फ्लेमенगो जैसे पच्छी एक टांग पर खरे रह सकते हैं निमलिखित कत्नों मेंसे कौन सा इस संबन में सही है तो flamingo के बारे में ही इसमें बात हो रही है एक टांग पर खड़े रहने से फलेमिंगो अपने सरीर के ताप और उर्जा को संदच्छित रख सकते हैं क्योंकि वे काफी बड़े सतही छेतर को कम करके ताप की छती को रोक सकते हैं क्या ये statement सही है तो बिलकुल सही है ये statement दूसरा statement क्या है एक टांग पड़ खरे रहने से एक फ्लेमिंगो अनुरंजन प्रदर्सन करता है जो की प्रजिनन से पूर्व किया जाने वाला एक क्रत्य है तो दूसरा जो statement इसमें गलत है यानि ए आप्सन इसमें केवल सही है थोड जैसे पच्छी एक टांग पर खडे रहेकर काफी बड़े सतही छेत्र को कम करके ताप वा उर्जा को संद्चित करते हैं जबकि गर्व मौसम में वे प्राया दोनों टांग पर खडे रहते हैं उनका एक टांग पर खड़े होने का विवहार अनुरंजन या कोड़शिप य यूरीन अंडर नॉर्मल सरकम्टांसेज यानि एक स्वस्त मनिस्य में जो उसका यूरीन होता है उसमें से कौन सा एक पदार्थ जो चार आपके दिये हैं सामानिता जो है उसके यूरीन में नहीं मिलता है या नहीं उसके साथ निकलता है यानि जब कभी वो बीमार होगा किसी समस्या से तब ही वो सिक्रीट होगा तो इसमें से सही उत्तर क्या होगा देखते हैं यूरीया तो निकलता है सोडियम भी निकलता है पोटेशियम भी निकलता है लेकिन जो एमीनो एसिट्स होते हैं इसका सिक्रीशन यूरीन के साथ एक हल्दी मनुष्य में एक स्वस्थ व्यक्ति में नहीं होना चाहिए सामान इस्थितियों में किसी स्वस्थ व्यक्ति के मूत्र में से अमीनो अमल उत्सरजित नहीं होते हैं अमीनो एसिट प्रोटीन की मोनोमर्स होते हैं और मूत्र में इनकी उपस्तिटी प्रोटीन यूरिया नामक बीमारी को जन देती है मूत्र में समानेता 95% जल होता है 2% जो है अनावस्यक लवणों के आयन जिसमें सोडियम कैल्से में त्यारी होते है 2.6% यूरिया होता है और 0.3% क्रिटिनीन होता है तता आतिसूच मातरा में यूरिक एसिड और अन्य अन्यावस्तक और अपसिस्ट यानि एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स होते है इन विच अप दे फालोइंग मेथोजेंस इट इस मेथेन प्रोडोसिंग बैक्टिरिया आर नौट प्रजेंट इन में से किसमें मेथेन उत्पन करने वाले वैक्टिरिया नहीं पाय जाते हैं पसूओं के प्रथम आमासा है जिससे रूमेन कहते हैं दुसरा अपसन है वाईू जीवी पर्यावरण में यानि एरोबिक इनवाइरमेंट में तीसरा है अवाईवी आपक में यानि एन एरोबिक स्लज में और एक्सक्रीटा आफ कैटल्स यानि पसूओं के मल मुत्र में या पसूओं के अपसिष्ट पदार्थों में इसमें से सही उत्तर कौन सा है इसमें सही उत्तर है B-Option वायू जीवी परियावरण में या एरोबिक इनवायरमेंट में मेथनोजेंस यानि मेथेन प्रोड्यूस करने वाले बैक्टिरिया नहीं पाय जाते हैं मेथेन जो पादित करते हैं बैक्टिरिया उनको हम मेथेनोजेंस कहते हैं मेथेनो कौकस मेथेनो बैक्टिरियम आदी जो है मेथेनोजेंस के उधारण है ये प्राया पसुओं के रूमेन में पसुओं के मलमूत्र में सीवेज सलज में और अन्य अवायवी अपाक यानि एन पाए जाते हैं आक्सी या वाइवी बाता रण में यानी जहां भी ऑक्सीजन होगी और वाइवी होगी उसमें जो है एरोबिक इनवार्मेंट जिसे हम कहेंगे उसमें ये बैक्टीरिया नहीं पाए जाते हैं next question देखते हैं it is difficult to kill virus because they virus को मारना कठिन है क्योंकि चार आपसन आपके सामने इनके चारो तरब जो है प्रोटीन का बहुत ही मजबूत कोट होता है ये बहुत ही size में छोटे होते हैं इनमें कोई भी cellular structure नहीं पाया जाता या spend a lot time inside the host cell और या ये जो है host cell में पोसी कोशिका में अत्यधिक समय बिताते हैं तो इसमें से कौन सा ऐसा factor है जिसके कारण जो है इनको मारना बहुत ही कथिन होता है तो इसका सही option क्या है D option ये पोसी की कोशिका में अत्यधिक समय बिताते हैं कई प्रिकार के विशाणूों में व एरसेंज में आवरन के enคะ अंजयमों के अत्री हैं तो ये एंजाइम विसाडू के जीनोम के दुईगणन यानी रेप्लिकेशन और ट्रांस्क्रिप्शन दोनों को उत्प्रेरित करते हैं यानी अपने इसाब से इसको चलाते हैं इस प्रकार ये सरीर में अनिकोसिकाओं को नश्ट करते रहते हैं और इसी कारण इन्हें मार करना कठी होता है विसाडू का स्वयम का अपना कोई भी मेटाबॉलिक प्रासेस नहीं होता है वो पूरी तरह से मेटाबॉलिजम के लिए host सेल पर ही करते हैं नेक्स्ट कॉस्चन देखते हैं फ्लॉराइट के बारे में हैं फ्लूराइट को टूटपेस्ट में यानि दंतमंजन में मिला जाता है और ऐसी रिकमेंडेशन क्यों की जाती है इसका आपको कारण बताना है चार आपके सामने हैं प्लॉक को बनने से रोकता है ये दातों के इनेमल को और मजबूत करता है रोगजनक जीवाणों को मारता है और दातों के दर्ल की रोगथाम करता है इसमें से सही उत्तर क्या होगा ये जो है दातों के इनेमल को ध्रड करता है उनको और मजबूत करता है दातों पर प्लॉक का बनना एक सामान प्रिकरिया है जिसे रोका नहीं जा सकता या दंत च्छै या तूट डिकेवा मसूडों से सम्बंदित बीमारियों के लिए उत्तरदाई होता है इसे नियमित रूप से ब्रस करके रथा डेंटर, फ्लॉस, इत्यार इमाद्मों से नियंत किया जा सकता है दातों पर फ्लॉराइड का प्रियोग दातों के इनेमल को मजबूती पदान करता है जो दंत च्छै को रोकने में सहायक होता है अगला कोश्चन देखेंगे हम सौफ्टनिंग आफ मैच्योर राइफ फ्रूट इस डूटू जो एक मैच्योर फल होता है वो स इस कारण या डिग्रेडेशन आफ प्राइमरी वाल प्राइमरी वाल के डिग्रेडेशन के कारण या डी लिगनिफिकेशन उसमें जो है डी लिगनिफिकेशन की प्रॉसेस हो जाती है या उसकी लिगनिन जो है वो डिजॉल हो जाती है इसके अलावाद चौथा आप्सन है removal of suverene deposit in the cell wall cell wall में जो suverene पाया जाता है उसका removal हो जाता है उस बज़े से तो चारो options में से सही कौन सा है इसमें actual में दो options हैं A और B इसमें middle lamella भी dissolve हो जाती है और primary wall का degradation भी हो जाता है तो A और B दोनों ही options यहां पर सही होंगे फलों के पकने के दोरान पेक्टेट लाइजेज वा कुछ अन्य हाइड्रोलिटिक एंजाइम के प्रभाव से middle lamella का तथा primary wall का अपच्छे हो जाता है जिसके कारण फलों में मुर्दिता आ जाती है या softening हो जाती है next question देखेंगे which one among the following is the largest monkey इन में से सबसे बड़ा बंदर एक कौन सा है चार आपसन आपके सामने है spider monkey, baboon, gorilla या hauler monkey चारों में से एक सही उत्तर आपको चुनना है तो इस में से सबसे बड़ा जो monkey होता है वो होता है baboon, b option यहाँ पर correct होगा इसकी लंबाई अधिक्तम 120 cm तथा वजन जो है 40 kg होता है hauler बंदर की लंबाई अधिक्तम 70 cm जबकि spider बंदर की अधिक्तम लंबाई 66 cm होती है gorilla महाकापी परिवार का सबसे बड़ा सदर से है इसे बंदरों की स्रेडी में नहीं रखा जाता है यानि यह जो है primates की स्रेडी में आता है next question देखते हैं जो की statement के form में दो कथन आपको दिये हैं उस पे आधारित प्रसनों को आपको हल करना है आहार में नमक की अत्यधिक मात्रा व्रकों यानि kidney के खराब होने का एक कारण हो सकती है यानि अगर आपके भोजन में sodium जादा है नमक जादा है तो जो है आपके ब्रक जो है या kidney खराब हो सकते हैं पहला कथन है दूसरा कथन है अधिक नमक से उच्छ रक्तदाब यानि high BP हो सकता है कथन एक और कथन दो दोनों पर ही हमको विचार करना है और दोनों ही कथन जो है बिलकुस सही है तो हमारा कौन सा आप्सन सही होगा ए दोनों कथन व्यष्टिता सकते हैं कथन दो कथन एक का सही स्पश्टी करण है इसकी व्याख्या देख लेते हैं आहार में नमक की अतरिक मात्रा से धमनिया वा अन्यरक्त वाहिनिया यानि व्लड वेसल्स में अतरिक्त तनाव उत्पन होता है जिसके फलसरूप उच्छ रगदाप या हाई बीपी हो सकता और इसका प्रभाव जो है हमारे किड्नी इस पर नहीं रहती है तो किड्नी के खराब होने की संभावना बढ़ जाती है अगला प्रसंद देखते हैं अब प्लांट हैविंग यलो लीव्स यानि एक पौधा है जिसकी पीली पतियां और उस पे जो है मुरत धब्बे या डेड स्पॉर्ट पढ़ जाते है तो यह किसकी ग्रेंडल्स दिए हुए हैं पोटेशियum, मैगनीशियum, नाइटरेट और फॉस्पेट इसमें से पतियों का पीला पढ़ना और पतियों पे डेड स्पॉर्ट पढ़ना किसकी कमी के कारण होता है आपको बताना है तो इसमें सही उत्तर क्या होगा दोस्तों इसमें दोनों उत्तर जो A और B यानि पोटेसियम और मेगनीशियम दोनों के ही कारण ऐसा होता है मैक्टर ने के अनुसार मेगनीशियम तथा पोटेसियम दोनों की कमी से पौधों की पतियां का पीला होना तथा उन पर मृत धब्बे यानि डेड स्पॉर्ट जैसे लच्छड दिखाई देते हैं और इन खन्यों की कमी से डंठल भी जो है वो कैसे हो जाते हैं पतले हो जाते हैं चलिए अगला प्रसन देखते हैं जीवाणों की किसमे पायाता है नूकिलियस में, सैल में में, साइटोप्लाजम में या राइबोसोम में तो इसका सही उत्तर क्या होगा, जो genetic material बैक्टीरिया का है, क्योंकि बैक्टीरिया क्या है, एक prokaryotic cell है, तो उसमें जो है, वो केंद्रक या केंद्रिका केंद्र ना पाय जाके, उस सीधा सीधा साइटो प्लाजम या कोशिका द्रब में ही उसका genetic material बिखरा रहता है, तो आप होते हैं, इनमें केंद्रक भी इस पश्च रूप से नहीं होता है, और अन्वानसिक पदात कोशिका द्रब में सीधे तोर पर एनिसाइटो प्लाजम में ही पाया जाता है, अगला प्रसंद देखेंगे, which among the following is not true fruit, इसमें से एक सत्य फल नहीं है, या वास्तविक फल नहीं है, तो true fruit इसमें से कौन सा नहीं है, save, ए ओप्सन यहाँ पर correct होगा, true fruit क्या होते हैं, जब परिवक, परिपक को अंडासय, यानि mature ovaries से निसेचन के बाद, यानि fertilization के बाद फल का विकास होता है, और जिस फल का निर्माड अंडासय से होता है, यानि ovaries से होता है, उसे हम true fruit कहते हैं, और अंडासय के तरिक्त कहीं से भी अगर फल का विकास होता है, तो वो true fruit नहीं होता है, उन फलों का जिनका निर्माड एवं विकास पुस्त के अनि भाग, जैसे थैलमस हो गया, कैलिक्स हो गया, आदि भागों से होता है, तो उन्हें हम false fruit कहते हैं, save के फल का नि एक पादप हार्मोन या प्लांट हार्मोन कौन सा है, यानि ऐसा हार्मोन जो पौधे में पाय जाता हो, तो इसका सही उत्तर क्या होगा, इंसुलिन आप जानते हैं, मनुश्यों में होता है, थारॉक्सिन भी मनुश्यों में होता है, एस्ट्रोजिन भी मनुश्यों में होत यानि ये cell division को प्रोच साहित करता है और बीजों एम कलिकाओं में प्रुसिप्त बिछेद्यन में सहाइदा करता है ये फलों में भी ब्रद्धी को बढ़ावा देता है इंसुलिन थायरॉक्सिन और एस्ट्रोजन जो है ये मैमल्स में पाए जाने वाले हार्मोन है अगला प् या रिट्रो वाइरस के कारण तो इसका सही उत्तर क्या है लेप्रोसी इस कॉजड बाई बैक्टीरिया बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा और बैक्टीरिया का नाम क्या है माइको बैक्टीरियम लेप्री नामक जो है बैक्टीरिया होता है जिसके कारण लेप्रोसी होता है इससे मुक्ता तवचा एवं परधी ये तंत्रिकाय प्रभावित होती है इसे हंसेन रोग के नाम से भी जाना जाता है अगला प्रसंद देखते हैं Which one of the following cell organelle is absent in animal cell Animal cell में कौन सा cell organelle इसमें से नहीं पाया जाता है कौन सा कोसिकांग जन्त कोसिका में नहीं पाया जाता है या प्राणी कोसिका में नहीं पाया जाता है तो ये भी बहुत ही आसान है गर आप थोड़ा सा इसको देखेंगे cell membrane, endoplasmic reticulum, mitochondria या cell wall तो आप जानते हैं cell wall या कोसिका वित्ती जोती है वो केवल पौधों में पाया जाता है और ये plant cell की बहुत ही specific peculiar feature है ये तो पादप कोसिका में cell wall पाया जाती है जबकि प्राणी कोसिका में उसकी जेगे पे कोसिका भित्ती नहीं पाया जाती है वहाँ पर cell membrane पाया जाता है कोसिका कला अंता प्रद्रवी जालिका जिसको में endoplasmic reticulum कहते हैं और ribosome जिसको हिंदी में सूत्र कणिका कहते हैं प्राणी रथा पादप दोनों ही कोसिका में पाया जाता है इसमें से कौन सा एक ऐसा अंग है जो इस्तरी जननतंत्र या female reproductive system का पार्ट नहीं है फैलोपियन ट्यूब, cervix, urethra और vagina इनमें से कौन सा एक female reproductive system का पार्ट नहीं है तो इसमें से सही उत्तर क्या होगा C, urethra जो है ये female genital system ये female reproductive system का सौरी पार्ट नहीं है फैलोपियन ट्यूब, गर्भासे, ग्रीवा, योनी ये इस्तरी के प्रजिननतंत्र के भाग है मूत्र मार गयो है यूत्रा प्रजिननतंत्र का भाग नहीं होता है इस्तरी के डिम के संचरण का कार फैलोपियन ट्यूब में द्वारा होता है यह एक जोड़ी होती है यह एक जोड़ी होती है यह अंडासे को गर्भासे के साथ जोड़ती है गर्भासे मुख या गर्भ ग्रीवा जिसको सर्विक्स कहते हैं एक छोटा चिदर होता है जोकि गर्भासे को योनी से जोड़ता है योनी खाली नलिका जैसी मानस्पेसियों औ को से बनी सनचना होती है जो कि योनी मुख से लेके गरवासे गरीबा तक फैली होती है लेंगिक संभवक के दवरान पूरुस लिंग को योनी गरहन करती है जहां पर उसे निसेचन के लिए सुकराणू प्राप्त होते है योनी के दवरा ही गरवासे से गरब प्रसावित होता है next question देखते हैं चंदन के पेड को क्या माना जाता है चंदन का पेड किस प्रकार का पेड है पैरसाइट तो होता है यह हम लोग सभी जानते हैं लेकिन जो sandalwood है या चंदन का पेड है किस तरह का पैरसाइट है total root parasite total stem parasite केवल stem parasite या partial root parasite तो इसमें से सही उत्तर क्या होगा तो दोस्तों इसमें से सही उत्तर होगा partial root parasite या आंसिक मूल परजीवी चंदन का पेड आंसिक मूल परजीवी पौधा है इसका वैग्यानिक नाम centellum album है इस पौधे का एक वर्स तक स्वतंत रूप से विकास होता है इसके पचाथ इसकी जड़े दल बरगिया नीलगिरी या अलबीजिया के पौधों की जड़ से संपर बनाकर पोश्ण करने लगती इसलिए जो इसको आंसिक मूल पर जीवी कहते हैं मूल सब नहां पर इसलिए लगा क्योंकि यह roots के द्वारा जो है परसिटिज्म दिखाता है अगला प्रस्ट विच वन आप दा फालोइंग औरगन्स ब्रेक फाइक टू प्रोडूस कोलेस्ट्रॉल निमलिखित में कौन साय का ऐसा अंग है जो वसा का ब्रेक करके उसका भंजन करके वसा से कोलेस्ट्रॉल उत्पन करता है तो इसका सही उत अप्सन मचेज इसमें से आपको निर्णय लेना है क्या ऐसा इंटस्टाइन में होता है या लीवर में होता है तो इसका सही उत्तर क्या होगा लीवर लीवर जो है वसा को तोड़कर उसको कोलेस्ट्रॉल में बदलता है लीवर कोस जो होता है ये वसा को फैटी एसिड और गिलसराल में तोड़ देता है, फैटी एसिट के छोटे अडवों में परिवर्तित कर देती, जिसका आक्सिकरण किया जता है, लिवर शरीर के लिए आवस्य कोलेस्टराल का भी उत्पाधन करता है, next question देखते हैं, carbon and energy requirements of artotropic organisms are fulfilled by, स्वपोसित जो जीव होते हैं, उनका carbon और उर्जा किया हो सकता हैं, किसके द्वारा पूरी की जाती हैं, तो इसका सही उत्तर क्या होगा, स्वपोसित का मतलब आप समझ रहे हैं कि हरे पौधे, और हरे पौधे कैसे carbon और उर्जा अपनी प्रा संसलेशन यहाँ पर सही होगा, photosynthesis के द्वारा वो जो है, carbon और उर्जा किया हो सकताओं को पूरा करते हैं, स्वपोसित जीवों को उत्पादक या producer भी कहा जाता है, नेक्स्ट कोस्चन देखते हैं, biological catalysts in living organism are known as, जीवित जीवों में जैविक उत्परेरक क्या कहलाते हैं, यानी जैविक उत्परेरक इसमें से कौन सा है, हार्मोन है, vitamins है, steroid है या enzyme है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा, enzyme, enzyme क्या होते हैं, यह biological catalyst होते हैं, जीवित जीवों में जैविक उत्परेरक enzyme कहलाते हैं, enzyme जैव रासायनिक अबरिकिया की गती निर्धारन के महत्पूर्ण कारक हैं, यह रासायनिक अबरिकिया को बढ़ा एवम घटा देते हैं, enzyme क्या होते हैं, यह simple proteins होते हैं, सरल protein होते हैं, अगला प्रस्ण देखते हैं, जीवों के निमलिखित प्रकारों में से मस्रूम किस से संबंध हैं, यह जैवाल फर्न में आता है, या कवक में आता है या यह लाइकेन में आता है, तो इसका सहीPr एक परकार के पौधे हैं जो अपना भोजन सड़े गले मुरत क्वारबनी पडार्थों से प्राप्त करते हैं इस वर्क के सदसे पॉन हरित रहित होते हैं यानि इनमें क्लोरो फिल नहीं पाया जाता है और इनमें जो ब्रध्धी होती है वो इस्पोर्स के मार्ध्यम से होती ह यानि इनका जो अगली पीड़ी बनती है इनमें जो रिप्रड़क्शन होता है उसके लिए स्पोर्स की आवशकता होती है चली अगला कोश्चन देखते हैं which one of the following vitamin is synthesized in our skin हमारी त्वचा की कोशिकाओं में या सीरे कहे लिजे हमारी त्वचा में कौन सा vitamin इनमें से संसलेसित होता है बनता है तो इसका सही उत्तर क्या है बहुत आसान प्रस्ण है simple question है इसका सही उत्तर है vitamin D vitamin D जो है हमारी skin में बनता है जब सूर के प्रकास में उपस्थित ultraviolet B spectrum का प्रकास हमारी त्वचा के संपर्क में आता है तो त्वचा में उपस्थित 7D hydrocholesterol vitamin D3 के रूप में परिवर्तित हो जाता है इसे ही त्वत्तायद्वरा vitamin D का संसलेशन कहते हैं अगला question देखते हैं नौजात सिसु के लिंग का निधारन किस से वनसा अनुगत हुए गुरसूत्र द्वारा किया जा सकता है किसी भी बच्चे का जो लिंग निधारन होता है वो किस से प्राप्त गुरसूत्र से होता है माता के पिता के या माता की माता के या पिता की पिता के पिता से प्राप्त गुरसूत्र के आधार पे ही किसी बच्चे का लिंग निधारन होता है इसको हम सेक्स क्रोमोजोम कहते हैं और माता में जो होता है वो X-X होता है क्रोमोजोम और पिता में X-Y होता है और इनके आपस में जो है जब संयुगमन होता है उसके पस चार्ट जो है सेक्स क्रोमोजोम के द्वारा determination होता है यदि नौजात में X-X गुर्ण सूतर जाता है जिसको हम सेक्स क्रोमोजोम के नाम से जानते हैं निमलिखित में से किसने पेनिसिलिनियम जीनस से एंटिबायाटिक उतपाद फंगर्स की खोज की थी बहुत ही फेमस नाम है आप लोग निश्चित रूप से जानते हैं कि पेंसिलिनियम जीनस से जो है एंटिबायोटिक भी बना था और वो बनाया था किसने सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने बी ओप्सन जो है इसका करेक्ट है स्कॉटलेंड के जी विज्ञानिक एवं औसदी निर्वाता सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1928 में पेंसिलिनियम जीनस से एंटिबायोटिक उतपाद कवक की खोज की थी इस खोज के लिए उन्हें वर्स 1945 में चिकितसा विज्ञान के नोबेल पुरुसकार से दो अन विज पुरुसन है, which one of the following is useful in paper manufacturing industry? यहाँ पर कुछ पौधों के बारे में दिया गया है, इसमें से आपको यह बताना है कि कागज बनाने के उद्योग में इनमें से कौन सबसे ज़्यादा उपयोगी होता है? चार आपसन आपके सामने हैं, fibrous plant, orchids, non-flowering plant, या plant growing in high altitude, यानि ऐसे पौधे जो ज़्यादा उचाई पर उगते हैं, तो इसमें से कागज बनाने के उपयोगी कौन सा होगा? जो रेसेदार पादप होते हैं, यानि fibrous plant, जिनमें जो है, fiber की मात्रा ज़्यादा होती है, रेसेदार पादप कागज बिनिर्मार उद्योग में अत्यांत होते हैं, क्योंकि पौधों में पाया जाने अले रेसे, cellulose नामक carbohydrate से बने होते हैं, जिनकी लुगदी बनाकर कागज का निर्मार किया जाता है, अगला प्रसंद देखेंगे, which one among the following parts of blood carries out the function of body defense? यहाँ पर blood के कई सारे पार्ट दिये हुए हैं, जिसमें platelets है, hemoglobin है, WBC है red RBC है, तो इन में से कौन सा जो है body की प्रतिरच्छा तंत्र, यानि सरीर की रच्छा का काम करता है, तो इसमें अगर देखा जाएगा, तो सही उत्तर क्या होगा इसका, WBC, B option इसका बिल्कुल correct होगा, जो स्वेत रुधिर का सकाय होती हैं, यह हमारे immune system को, defense system को body के तयार क देखा करती है, तो WBC बिभिन प्रकार के संक्रमण से लड़ने का कारी करती है, और रोगों से हमारे सरीर की रच्छा करती है, यह कोशिकाएं शरीर के प्रतिरच्छा तंत्र का भाग होती है, रुधिर में स्वेत रुधिर कोशिकाओं की संख्या लाल की तुल्ला में होती हैं कौन सी एक bacteria की वजय से नहीं होती है तो इनमें से कौन सी एक बिमारी आपको बताना है जो बैक्टीरिया के द्वारा नहीं काज होती है चार आपसंदेख लिए आपको सामने cholera है, typhide है, hepatitis A है और bacillary dysentery है तो इस में से कौन सी एक ऐसी बिमारी है जो बैक्टीरिया के कारण नहीं होती है यह आपको बताना है तो इसका सही उत्तर क्या होगा Hepatitis A या यक्रत सोथ A क्यों क्योंकि ये जो है एक viral disease है ना कि एक bacterial disease है Hepatitis A एक विसाणुजनित संक्रामक यक्रत संक्रमन है जिसका कारण Hepatitis A वाइरस होता है ये दूसित भोजन या पानी संक्रमत व्यक्ति के संपर्क में आने से फैलता है इसके अलावा जो अनने विमारियां थी हैजा, टाइफाइड और बैसलरी पेचिस ये जो है सभी bacterial diseases है Next question देंगे Polio disease is caused by Polio किसके कारण होता है? बैक्टिरिया के कारण, वाइरस के कारण, फंगस के कारण या किसी क्रमी या वर्म के कारण तो इसका सही उत्तर क्या है? Polio किसके वजे से होता है? Polio होता है विशानू की वजे से, वाइरस की वजे से पोलियो एक viral disease है और संक्रामक रोग है जो की मुक्ता छोटे बच्चों में होता है इसके संक्रमण का कारण पोलियो विशाणू होता है इसे पोलियो में लाइटिस या पेलियो मेरू रज्जुसोत भी कहते हैं या दूसित भोजन और पानी के द्वारा फैलता भी है next question which one among the following is the hardest part of our body हमारे सरीर का सबसे कठोरतम अंग इन में से कौन सा है सिर्की करोटी हड़ियां अंगूठे के नाखून दातों के इनेमल या spinal vertebra जिसको हम हिंदी में मेरू कसेरू कहते हैं तो निश्चित रुप से बहुत ही आसान प्रस्न है आप लोग हमेशा से पढ़ते आए हैं इसका सही उत्तर क्या होगा इनेमल आफ टीथ जो दातों का इनेमल होता है वो सबसे hardest part होता है हमारे सरीर में दंत वल्क या इनेमल दातों की बहरी परत है जो की दातों की टूट फूट से रच्छा करता है और यह सरीर का सबसे कठोरू तक है यह मुरत कोजकाओं से बना हुआ होता है अगला प्रसंद देखेंगे जॉन बी गुर्नाड और सिन्या यामानाका को किस खोज के लिए वर्स 2012 का आयूर विज्ञान में यानि मेडिसिन में नोबेल प्राइस दिया गया था अब यहाँ पर चार आपसन आपके सामने हैं इसको आप पाउस करके पढ़ सकते हैं चलिए सीधे सही उत्तर की बात करते हैं इन्हों ने क्या किया था तो इसी खोज के लिए इनको नोबेल प्राइस दिया गया था इसको हिंदी में भी देख लेते हैं परिपक्क को विशिष्ट कोसिकाओं को अपरिवक्क कोसिकाओं में बदले जाने के लिए पुना प्रोग्राम किया जा सकता है ये खोजिनों ने की थी वर्स दो जार बारा में चिकिस्टा विज्ञान का नोबेल पुरुसकार सहींत रूप से बिटेन के सर जॉन बी गुर्नार्ड और जापानी विज्ञानिक सिन्या यामनाका को दिया गया था चलिए अगला प्रसंद देखते हैं consider the following diseases हमको ये नीचे ये विमारियों को देखना है इसमें को बताना है which of the above diseases is caused by bacteria इनमें से बैक्टीरिया से होने वाले यानि जिवाडूं से होने वाली कौन-कौन से रोग है तो रोग कौन-कौन से एक तो कॉलरा है एक टूबर क्लोसिस है फाइल एरिया है और टाइफाइ है तो इसमें से हमको बताना है कि कौन-कौन से diseases जो है केवल बैक्टीरिया से होते हैं तो चलिए विचार करते हैं कॉलरा आप जानते हैं ये बैक्टीरियल डिजीज है टूबर क्लोसिस या टीवी ये भी बैक्टीरियल डिजीज है जो मायको बैक्टीरियम टूबर क्लोसि अगला प्रसंद देखते हैं स्वास्तकर आहार के बारे में निमलिखित में से कौन सा एक कथन सही है, तो चारो कतनों को पढ़िए ध्यान से जो है और इसमें देखिए कि सही उत्तर इसमें से कौन सा हो सकता है, स्वास्तकर आहार के बारे में आपको सही कथन यहां पर बताना है, तो इसमें से सही उत्तर क सीधे हम बात करते हैं तो D option इसका correct होगा वसा प्रोटीन और कार्बो हाइडरेट की इस्टितम मातरा के साथ परियाप्त मातरा में जल और रेशा स्वास्तकर आहार बनाता है and optimum quality of fat, protein, carbohydrate with adequate amount of water and fiber makes a healthy diet यह सभी healthy diet में होना आवश्यक है next question देखते हैं कार्बो हाइडरेट, protein और वसा का पूर्ण पाचन किस में होता है चारों अंग दिये हुए हैं हमारे पाचन से सम्बंदित हैं इस टमक में, liver में, small intestine में या large intestine में इसमें सेम को सही उत्तर चुनना है कार्बो हाइडरेट, protein और fat का पूर्ण पाचन कहां पर होता है चुद्रांत में या small intestine में इसका पूर्ण पाचन होता है कार्बो हाइडरेट, protein और वसा का पूर्ण पाचन चुद्रांत या छोटी आंत में होता है इस दोडान इसमें एकडरस से निकलने वाले हैनि लिवर से निकलने वाले पाचाडरस जैसे बाइल आदि मिल जाते हैं जिससे कार्बोहाईडेट, प्रोटीन और वसा के अडु छोटे-चोटे पोसक पदार्तोमें विगडित हो जाते हैं ये पोसक अडू छोटी आत में इसकी दिवारों से लगे माइक्रो विलाई जो ब्रस के रेसे के समान सनचनाय होती हैं उसमें उस्योसित होके हमारे blood stream में या रक्त में पहुंच जाते हैं अगला प्रसंद देखेंगे The human eye is like a camera and hence it contains a system of lens The eye lens forms Eye lens जो है क्या बनाता है किस प्रकार का प्रतिविम बनाता है यह हमको यहाँ पर बताना है तो चारो option आपके सामने हैं तो इसका सही उत्तर क्या होगा इसका सही उत्तर होगा an inverted image यानि एक प्रतिलोम उल्टा image बनाता है किसका real image आप the object on retina Hindi में इसको पढ़ेंगे द्रिश्टी पतल पर print का प्रतिलोमित लेकिन वास्तुविक प्रतिविम बनाता है तो C option यहाँ पर correct होगा मनुस्य की आँख और camera में काफी समानता हैं पा जाती है Camera द्वारा किस प्रकार उत्तल लेंस के प्रियोग से वास्तुविक प्रतिविम फोटोग्राफिक प्लेट पर प्राप्त किया जाता है उसी प्रकार से आंक में जैविक लेंस जो होता है हमारा वो भी उत्तल दर्पन की ही तरह होता है जो Neatr Lens कहलाता है नेत्र लेंस के दोरा वाय वस्तुवों को उल्टे और वास्तवी प्रतिविम्ब नेत्र में द्रिश्च पतल या रेटीना पर हम प्राप्त कर लेते हैं अगला प्रसंद देखते हैं The main thinking part of a brain is हमारे मस्तिक्स का मुख्य सोचने वाला भाग इन में से कौन सा है Mid brain, 4 brain, Hypothalamus या Hind brain तो इसका सही उत्तर क्या होगा इसका सही उत्तर होगा Agravastis or Forebrain Forebrain जो हमारा main thinking point होता है Agravastis या Forebrain का अधिकान्स, कारिकलाप, सेरेब्रहम से संबंदित होता है अर्थात ये कल्पना, योजना, तार्किक्ता त्यारि सोचने वाली क्रियाओं को संचालित करता है अगला प्रस्न Which of the following hormones stimulates the plant cell to grow in a manner such that a plant appears to be bent towards light यानि कि इसमें से कौन सा एक ऐसा पादप हार्मोन है जो पौधे को इस प्रकार से ग्रो करता है उसमें grow करने में मदद करता है कि पौधे में प्रकास की तरफ मुड़ने की प्रवत्ति पाई जाती है जिदर भी प्रकास होता है, सूर का पौधा उधर ही मुड़ता है ये किसके द्वारा इसमें से stimulate किया जाता है तो चारो आपसन आपके सामने है, साइटोकाइनिन, आगजिन, जिब्रैलिन और एपसिसी के एसिड़ ये सभी क्या है, एक plant हार्मोन है तो इसमें से कौन सा हार्मोन ऐसी क्रिया के लिए प्रेरित करता है वो है auxin auxin एक ऐसा पादप हार्मोन है, plant हार्मोन है जो पादे के तने की कोशिकाओं को लंबाई में बढ़ा देता है ये अब इसे इसकार ऐसी दिसा में तने की कोशिकाओं की लंबाई में ब्रद्धी करता है जिससे तने का जुकाओ प्रकास की ओर हो जाए अर्थात ये हार्मोन पादे के वातावरण के प्रती प्रत्करिया विक्त करने में सहायक होता है नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं Magnetic Resonance Imaging यानि MRI जो होती है MRI टेक्नीक यूज़ इन Magical Diagnosis आपने एन IMAGE आफ आफ अवर internal body organs This is primarily possible because यानि MRI क्यों जो है possible है MRI के पीछे क्या सिध्धानत है यह हमको यहाँ पर बताना है तो निश्चितरुप से इसमें Magnetic सब्द जुड़ा हुआ है यानि यह चुमकी छेत्य समंदित है तो इसका सही उत्तर क्या होगा इसका सही उत्तर होगा MRI uses an external magnet to generate a magnetic field in our body यानि हमारे सरीर में चुमकी छेतर जनित करने के लिए MRI बाह चुमकक का प्रियोग करता है MRI scanning का एक सुन्दर सुरंग की तरह होती है या 1.5 मीटर लंबा एक ब्रती चुमक से घिरा होता है यही चुमक हमारे सरीर में चुमकी छेतर जनि मेगलिटिक फिल्ड उत्पन करता है और सरीर के आंतरिक अंगों का प्रतिविम प्राप्त करके चिकसी जाच और निदान में सहायक होता है चलिए अगला प्रसन देखते हैं यानि कि पुस्पी पादप होते हैं जिन पौधों में फूल लगते हैं उनके लैंगी जनन के बारे में आपको चार स्टेटमेंट दिये गए हैं इन में से कौन कौन से सही हैं यह हमको बताना है तो एक एक करके पढ़ते हैं इस्टामेन इस प्रिजेंट इन दा सेंटर आफ फ्लावर जो इस्टामेन होता है वो फ्लावर के बीचों बीच में होता है पुंके सर बिल्कुछ सही स्टेटमेंट है यह Starmine produces pollen grains in the ovary यह गलत है क्योंकि Starmine pollen grain ovary के अंदर नहीं बनाता है तीसरा है the swollen bottom part of carpel is ovary यह बिल्कुछ सही है क्योंकि अंडप का फूला हुआ भाग ही जो है क्या होता है अंडा से होता है The fusion of germ cells give rise to gigot जनन कोशकाओं के सलनेयन से युगमनेज उत्पन होता है यह जो है गलत है तो इस तरह से हमारा केवल एक और तीन statement सही है और इसके बारे में पढ़ते हैं पुस्पी पादपों में लेंगी जनन के लिए पुंकेसर तथा अंडप पाया जाते हैं पुस्पी केसर पुस्प के केंदर में इस्त्रीकेसर के चारों तरफ से गहरे हुए होते हैं जिनके प्रकोष्टों में क्या होते हैं पराकण भरे हुए होते हैं अगला प्रसन देखते हैं Consider the following statement regarding osmosis in animal cell Animal cell में जो परासरण की क्रिया होती है उसके बारे में चार कथन दिये हैं इन में से हमको देखना है कि कौन कौन से कथन सही है तो इसके उत्तरों पे बचार करते हैं इसका जो है जो सही statement है वो है केवल तीन यह जन्तु काय के अंदर इस्थिर जल विभव बनाया रखने के लिए महत्पून है It is important to maintain a constant water potential inside the animal body तो B option जो है इस प्रकार इसका correct होगा इसके बारे में और जानते हैं जन्त कोशकाओं में परासरण या आस्मोसिस कोशिका के अंदर इस्थित जल विभव को बनाया रखने के लिए जरूरी है जन्त कोशकाओं में कोशका भित्ती नहीं होती है कोस्की जन्तू जो सुस्क स्थानों में रहते हैं अपने सरीर में जल सनच्छित रखना चाते हैं यही इस्तिती खारे समुद्र में रहने वाले जीवों की भी होती है फ्रेस वाटर में रहने वाले जीवों में इसके ठीक विप्रीत किरिया होती है ठाज जल की अतरिक्त मात्र खोशिका में प्रवेस कर सकती है परासरण या आस्मोसिस इन दोनों इस्तितियों में संतुलन इस्थापित करने के लिए जन्त कोशिका में कॉंस्टेंट वाटर पोटेंसियल बनाये रखने में सहायक होता है अगला प्रसंद देखते हैं निमलिखित में से कौन सा एक मानो सरीर में मलेरिया पर जीवी इसका नाम क्या होता है प्लास्मोडियम के लिए क्रिया का इस्थान नहीं है तो प्लास्मोडियम की क्रिया का इस्थान इन में से कौन सा नहीं है यह हमको देखना है चारो आपसन देख लिए लिवर, किड़नी, आर्बीसी या ब्रेन तो इसका सही आपसे उत्तर क्या है? किड़नी या व्रक जो है प्लाज्मो डियम के लिए क्रिया का इस्थान नहीं है इसलिए या पर मस्तिस को भी जो है इसमें सामिल किया गया उत्तर में malaria के प्रभाव के कारण गुर्दे भी फेल हो जाते हैं और यकरत संक्रवित होने कारण पी लिया होता, लेकिन गुर्दे जो होते हैं यह malaria परजीवी के पनपने का कारण नहीं करते हैं तो इसमें से जो है हमारे ब्रेन के चारो पार्ट दियें जिसमें आपको बताना है कि कौन सा हमारा मस्तिस का भाग सूच में चलन को नियंत्रित करता है शरीर के संतुलन एवं साम और पेसी टोन को संधारित भी करता है तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा सेरे बेलम सी ऑप्सन यानि अनुमस्तिस जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा मनिश्य में उसके मस्तिस का एक भाग जो अनुमस्तिस कहलाता है सूच मचलन जैसे पेसियों का स्वेच्छिक चलन, संतुलन और सामयादी अवस्थाओं को नियंतरित करता है नेस्ट कोश्चन लीजमानिया दा काजिटिव एजेंट आप काला अजार आपने रोग सुना होगा जो कि लीजमेनिया के कारण होता है यह अलाइनंगिक समवर्धन यानि एसेक्स्वल मल्टिप्लिकेशन करता है किसके द्वारा कौन सा जो है इसमें इस्ट्रक्चर बनता है जिसके द्वारा जो है यह एसेक्स्वल मल्टिप्लिकेशन करता है तो इसका सही उत्तर क्या होगा दुई खंडन या बाइनिरी फिजन काला अजार का रोग कारक लीजमेनिया है जो कि क्या है एक प्रोटो जोवा है और यह जो है ट्रिपनो सोमा से नजदी की तोर पर संब तो इसके लिए जो है अनुद्वैर्द द्विखंडन की आउशक्ता होती है नेक्स्ट क्वेस्चन टीका टीके के बिसिष्ट प्रतिरच्ची प्रोटीन के संसलेशन के अभी प्रिरण दवारा संनच्चन पदान करता है शरीर में रोग प्रतिरच्ची के उत्पादन के ल सही उत्तर देना है और काफी महत्पूर्ण प्रस्थ नहीं तो उस सेल का नाम होता है lymphocyte cell या लसीका-कोषिका सरीर में रोग प्रत रच्छी यानि antibody उत्पाधन करने के लिए लसीका कोषिका या lymphocyte cells responsible होती हैं, लसीका कोषिका दो मूलभूत प्रकार की कोशिकायों होती हैं, एक तो B लसी का कोशिकायों होती हैं, इसको B lymphocyte cell कहते हैं और दूसरा जो है T lymphocyte cell होती हैं, जब ये कोशिकाय किसी Y विशाणू या बैक्टिरिया के संपर्क में आती हैं, तो ये प्रतिरच्छी अणू यानि antibody molecules तयार करने के विवाजित होने लगती हैं, और ब्यापक मातरा में प्रतिरच्छी या antibody तयार करने लगती हैं, जो वाह जिवाणू और विशाणू को नश्ट करके resistance उत्पन करता है, जो कि कोशिका से संबंदित है, यानि कोशिका के बारे में इसमें से कौन सा एक कथन सही नहीं है, सेल है इस ओन कैपसिटी तू परफॉर्म, सभी सेल का में अपने कार के निस्पादन की अलग-अलग छमताएं होती हैं, अपने प्रकार की विशिचता होती है, ये भी कथन सही है, तो तीन कथन तो हमारे सही हो गए, तो गलत कौन सा है, Some type of cells are present in all body tissue, सभी देह उतकों में एक ही प्रकार की कोशिकाएं विद्धमान होती हैं, ऐसा कथन बिलकुल गलत है, चलिए देखते हैं इसके बारे में, देह या सरीर में उपस्थित उतकों में एक ही प्रकार की कोशिकाएं नहीं होती हैं, बलकि सरीर के विभिन अंगों के कारियों के उतकों में उपस्थित कोशिकाओं की कारप्राली तथा आकरती भिन भिन होती हैं, जैसे कि आख की रेटीना में उपस्थित कोशिकाएं कौन सी होती हैं, कोन और रोड होती हैं, उनकी अलग आकरती होती है, जिनके कार करमसार रंगों की पहचान करना और प्रका प्रकार हिर्दय मस्तिस्क यक्रत और आमासय के पेसी उतकों में पाई जाने यालि कोशिकाओं में उनके कारियों के अनुसार बहुत ही भिन्दता पाई जाती है। whose blood type is B, may in an emergency donate blood to a person whose blood type is, इसमें से B प्रकार के रक्त वाला व्यक्ति किसी आकस्मिक इस्थिती में, आकस्मिक संकट में किस प्रकार के रक्त वाले व्यक्ति को रक्तदान कर सकता है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा, इसका सही उत्तर होगा, A, B को या B को, D option इसका correct होगा, क्यों correct होगा, क्योंकि जो blood group A, B है, एक ऐसा blood group है, जो स्वयम के समूँ वाले रक्त के अत्रिक्त किसी को भी, आनि B, A और O समूँ को का भी रक्त ले सकता है, अता D सही है, क्योंकि B वर्ग वाला, यानि B ग्रूप वाला, अपने स्वयम के वर के अत्रिक्त, A, B वर के व्यक्ति को भी रक्त दे सकता है, तो इस तरह से हमारा A, B होगा या B होगा, next question देखते हैं, which one among the following statements about stomach is not correct, stomach या जठर के बारे में निमलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है, तो stomach acts as a temporary reservoir, ये तो बिल्कुँ सही है, कि ये वो जो है एक आइस्थाई reservoir के रूप में कार करता है, stomach mixes food with gastric juice, stomach में ही जो है भोजन gastric juice के साथ मिल जाता है, तो ये भी statement correct है, rate of stomach importing depends upon the type of food, food किस प्रकार का है, उसी प्रकार से ये decide होता है कि stomach कित्ती देर में खाली होगा, यानि उसकी दर क्या होगी, अब बचा C option, तो stomach, secret, lipase and amylase in gastric juice, ये कथन बिल्कुल गलत है, क्योंकि amylase और gastric juice जो है उसके द्वारा secret नहीं किया जाता है, lipase और amylase enzyme है, जो pancreas के द्वारा सरावित होते हैं, ना कि stomach के द्वारा, और ये क्या करते हैं, छोटी आर्ट में भोजन को पचाने में सहायता करते हैं, अगला प्रस्ण देखेंगे, growth and repair आप damage tissue involved, जब छटिगरस्ट उतक और ब्रधी और मरमत में क्या-क्या सामिल होता है, यानि किस प्रकार का कोशिका विभाजन इसमें सामिल होता है, तो छटिगरस्ट उतक की ब्रधी करना और उसकी मरमत करने के लिए, myotic cell division सामिल होता है, यानि केवल सूत्री कोशिका विभाजन इसमें सामिल होता है, चतिगरत उतक की ब्रद्धी और मरम्मत के लिए कोशिकाओं में सूत्री विभाजन जिसकों मायाटिक डिविजन कहते हैं जिसके कारण पुरानी कोशिकाओं के स्थान पर नई कोशिकाओं आ जाती है इस प्रकार यह विभाजन उत्कों की ब्रद्धियों मरमत दोनों के लिए ही उत्तरदाई होता है और इसमें एक सबसे बड़ी खास क्या बात होती है सुत्री भाजन में मायटिक डिवीजन में इसमें नंबर आप क्रोमोजोम पर जो है कोई भी फरक नहीं पड़ता है आगे चलते हैं अगला प्रसंद देखते हैं दो कथन दिये हैं जिसमें को विचार करना है और कौन से सही है इसमें से यह हमको बताना है कार्वो हाइडरेट मनुस्य के लिए उर्जा का एक मात्र सुरोत है तो इस पे आप विचार करेंगे तो पाएंगे यह स्टेटमेंट विल्कुल गलत है क्योंकि कार्वो हाइडरेट उर्जा का सुरोत तो है लेकिन एक मात्र सुरोत नहीं है हमको अन्य मादमों से भी जैसे फैट से भी उर्जा मिलती है तो कार्भो हाइडरेट एक मात स्रोत नहीं हो सकता है अन्य खाद्यों के पेच्छा वसा उपुचैन होने पर अधिक्तम उर्जा देता है ये कथन बिल्कुर सही है क्योंकि वसा से हमको सवजाधिक उर्जा प्राप्त होती है जब उसका मेटाबॉलिज्म होता है तो इस तरह से हमारा एंसर क्या हो जाएगा बी ऑप्सन हमारा करेक्ट हो जाएगा सरीर में उर्जा के लिए कार्वो हाइडरेट मुख्य सुरोत है लेकिन ये एकमात उर्जा का सुरोत नहीं है सरीर फैट से भी उर्जा प्राप्त करता है और वसा के उप्चयन होने पर बड़े लिपीड अडू तूट कर पुना अपने छोटे छोटे खंडों में अटाद ट्राइगलसराइड और फैटी एसिड में बदल जाते हैं जिससे सरलता से उर्जा की आउशकता पूरी हो जा जमाओ के कारण या संचयन के कारण होती है यह हमको बताना है कोलेस्टरॉल, लैक्टिक एसिड, लिपोईक एसिड या ट्राइगलसराइड तो इसमें से सही उत्तर क्या है लैक्टिक एसिड जब हम कोई कारे लगातार करते हैं हमारी पेसियां ठक जाती है तो ठकान जो है लैक्टिक एसिड के जमा होने के कारण होता है सरीर में लैक्टिक एसिड तब अधिक बनने लगता है जब अधिक कसरत या बैयायम के कारण सरीर में उर्जा की आउसकता को पूर्ण करने के लिए कार्वो हाइडरेट का विखंडन होता है ऐसी अवस्था में सरीर की पेसिया आक्सीजन कम होते जाने पर और अधिक लेक्टिक अमल का निर्माण करती जाती है यह लेक्टेक आयन यानि लेक्टेट और हाइडरोजन आयन में खंडित होता है तथा पेसियों की उपापचय क्रिया यानि मेटावालिस में ब्याधान उत्पन कर देता है ग्लुकोज के विखंडन तथा उर्जा उत्पत्ती में व्यवधान उत्पन होने से पेशियों के संकुचन की क्रिया पर बड़ा बुरा प्रभाव पड़ता है और या इनका संकुचन मंद पड़ जाता है धीमा पड़ जाता है नेक्ट कोश्चन रेखेंगे इसमें से असमतापी कौन सा है तो डॉल्फिन, वेल, सार्क और सूंस यह चार आपसन हमारे सामने दिये हैं तो इसमें सही उत्तर क्या होगा सार्क, सार्क इनमें से एक असमतापी,해도 ब्लड़ एनिमल है अधिकांस मचलीों की तरह सार्क भी एक असमतापी प्राणी है अथा सा ताप को इस्थिर नहीं रख सकता है यह अपने वातावरण के ताप के अनुसार ढल जाती यानि वातावरण गर्म होगा तो उसका भी सरीर जो है गर्म हो जाएगा और ठंडा होगा तो ठंडा हो जाएगा था सरीर के सरीर के ताप वही होगा जिस तरह के ताप वाला वाताव इसके आसपास होता है नेक्स्ट कुश्चन देखेंगे इसमें से कौन सा एक हमारे यकरत या लिवर का काम नहीं है तो ग्लुकोज का ग्लाइकोजन में ट्रांसफार्मेशन या रुपांत्रन बिल्कुश सही है ये कारी होता है लिवर के द्वारा यूरिया का भी उत्पादन लिवर के द्वारा किया जाता है मुरत एवं छे हो चुकी लाल रुधिर कोशिकाओं यानि आर बीसी का विनास भी जो है लिवर के द्वारा किया जाता है अब आखरी स्टेट्मेंट बचता है अगला प्रस्ण हमको खून में या रक्त में प्लेट्लेट्स की आवसकता क्यों होती है यानि प्लेट्लेट्स का हमको एक तरह से इसमें से मुख्यकार बताना है जिसके कारण उसकी हमको आवसकता होती है तो इन सभी में से यानि transporting oxygen, transporting carbon dioxide, transporting blood clotting, initiating degradation of urea, इन में से जो है, initiating blood clotting, यानि रक्त के ठक्का जमने की जो सुरुवात होती है, वो platelet के ही कारण होती है रक्त में बिम्बाणू या प्लेटेट ऐसी कोशिकाओं होती है, जो सदय रक्त में अनरक्त कोशिकाओं जैसे RBC और WBC के साथ प्रवाहित होती है, और ये किसी छतिगरस्त रक्त नलिका या घाओ के स्थान पर परस पर बंद कर ठक्का बना लेती है, और रक्त प्रवा या bleeding क बाहर की और रोकने में सहायता करती है, अगला प्रस देखते हैं, the pH of fresh milk is 6, when it turns in sore the pH, एक ताजे दूद का बिलकुछ सामान यो ताजा दूद जो होता है, उसका pH कितना होता है, 6 होता है, लेकिन जब ये खटा हो जाता है, तो इसका pH कितना हो जाता है, ये हमको इसमें बता ना है, तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, becomes less than 6, यानि 6 से कम हो जाता है, इसकी व्याख्या देखते हैं, pH मान hydrogen ion की सांधरता की माप को व्यक्त करता है, जिसकी परास कितनी होती है, 0 से 14, संख्या 7 जो होती है, ये pH scale में मध्विंदू होता है, जो neutral यानि उदासीन होने क संकेत करता है, यदि किसी तरल का pH 7 से अधिक है, तो वो कैसा होगा, छारी होगा, यानि alkaline होगा, और 7 से कम है, तो वो acidic होगा, इस परकार pH मान 7 से जितना नीचा जाएगा, उतना ही उन द्रवों का अमली एगुण बढ़ेगा, तो इस परश्ट है कि ताजा दूद का pH मान 6 है, और उसका जब खटा पन उसमें हो जाता है, तो इसका मान 6 से भी कम हो जाता है, अगला प्रसन देखेंगे, सजीव वस्तूओं को वनस्पती जगत, जन्तु जगत जैसे उपवर्गों में समुहित किया गया है, निमलिखित में से कौन सा एक जन्तु जन्तु जगत के लिए कौन सा एक जन्तु जगत के लिए सही नहीं है, तो जन्तु जगत के बारे में जो है 4 statement दिये हैं, इसमें से आपको कौन सा गलत है ये बताना है, तो निश्चित रुप से आप जैसे ही देखेंगे, आप इसमें सीरा सीरा उत्तर दे सकते हैं, इन में cellulose नहीं होता, जो किसमें होता है वनस्पति जगत में होता है तो वे अपना भोजन नहीं बना सकते हैं बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि पेड़ पौध हो पेरीक कोशिका जिल्ली तो होती है लेकिन कोशिका दिवार या सेलवाल नहीं पाई जाती है कोशिका भित्ती प्लांट कोशिकाओं में पाई जाती है जो मुक्ता मजबूत तंतुओं की बनी होती है यह प्राया कार्बोहाइडरेट, पॉलिमर या सेलिलोज के रुप में जाने जाते हैं अगला प्रसंद देखते हैं इन में से एक कौन बीज तो बनाता है लेकिन पुस्प नहीं बनाता है या उसमें फूल नहीं बनते हैं तो कैस्यूनेट यानि काजू, मूंभली, कॉफी या चीर में से आपको सही उत्तर को चुनना है तो इसमें से सही उत्तर क्या होगा चीर या पाइन में बीज तो बनता है लेकिन फूल नहीं बनते हैं क्योंकि ये क्या है जिम्नोस्पर्म है जिम्नोस्पर्म वर के सदस्यों से समानता दिखाते हुए चीड जो है कि वरच्छो पर फूल नहीं आते हैं और ना ही फल लगते हैं फिर भी इन पोदों के बीज बनते हैं जो खुले बीजांड के रूप में उभरते हैं और यही बीजांड सीधे बीज में या सीड में चेंज हो जाते हैं Next question Cure to spinal injury is likely to emerge from Spinal injury या जिसको हम मेर उच्छती उपचार कहते हैं किसके द्वारा निकलने की संभाव नाए हैं तो इसमें कई सारे आपको टेक्निक्स दी हैं नई Gene therapy, stem cell therapy, genographed और transfusion इसमें से आपको सही उत्तर बताना है तो spinal injury के लिए जो है जो नई टेक्निक इवाल्व हो रही है वो है stem cell therapy, B option इसका जो है बिलकुल correct है Spinal injury का उपचार stem cell therapy द्वारा निकलने की संभावना व्यक्त की गई है चूहों में Spinal injury की चिकिसा stem कोशिका पद्धती की द्वारा किये जाने पर अभी आंसिक सफलता प्राप्त हो जकी है विबिन प्रकार की stem कोशिकाओं द्वारा अंसंधान लगातार जारी जिससे यह समभावना लगाई जा रही है कि भविस्व में stem cells द्वारा Spinal injury का भी समाधान निकलाएगा अगला प्रसंद देखते हैं इनमें animal cell में क्या प्रजेंट होता है यह आपको यहाँ पर बताना है तो चलिए देखते हैं cell वाल है पहले option में जो कि plant में होता है तो animal cell में नहीं हो सकता है पहला option गलत हो गया chloroplast है दूसरे option में जो plants में ही होता है animal cell में नहीं होता है तो B option भी गलत हो गया और तीसरा option देखते हैं, nucleus, cell membrane, mitochondria और cytoplasm, यह option बिलकुल सही है तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, C हो जाएगा जन्त कोसिका में केंदरक होता है, nucleus, cell membrane होती है, mitochondria होता है और cytoplasm होता है अगला प्रसंद देखते हैं, the process of conventional ear lobe piercing does not lead too far to bleeding this is because the, जो कान छेदे जाते हैं, उस प्रक्रिया में खून नहीं बैठा, इसका क्या कारण हो सकता है यह आपको जो है यहाँ पर बताना है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा, B option सही होगा क्योंकि cartilage found in ear lobes has lesser blood supply unlike other body parts क्यों की कान में हमारे क्या होता है, cartilage पाया जाता है और इसमें blood supply बहुत ही कम होती है इसी कारण जब जोसमें छेदन किया जाता है, तो उससे ब्लीडिंग नहीं होती है कंड पालियों में पाय जाने आली उपास्थियों में अनि cartilage में सरीर के अन्य भागों की तुलना में बहुत कम खून की आपूर्ती होती है अगला प्रसंद देखते हैं, निमलिखित तत्वों में से कौन सा तंत्र का तंत्र में आवेग संचरन के लिए आवश्यक है Among the following elements, which one is essential for transmission, आप impulse है जिन नर्व फाइबर बहुती आसान और basic question है, इसका सही उत्तर क्या होगा, sodium sodium, sodium जो है बहुती जरूरी है तंत्रिका तंत्र में आवेग संचरन के लिए sodium धातु के आयन यानि sodium तंत्रिका कोशिका के भीतर ही बाहर की और किसी प्रकार के उतेजन की प्रत्करिया को आवेगों के रूप में यानि impulse के रूप में ले जाते हैं दो statement दिये हैं उनसे सम्मंधित जो है चार options दिये हैं इस पर हमको विचार करना है red blood cells यानि RBC birds when placed in water लाल उधिर कडिकाओं को जब पानी में रखा जाता है तो वो फट जाती है क्या ये कथन सही हो सकता है तो बिल्कुल सही कथन है ये दूसरा है due to the phenomenon of osmosis water enters into the red blood cell osmosis की जो प्रक्रिया होती है जिसको हम परासरण कहते हैं उसके कारण जो है water जो है यानि पानी RBC में प्रिवेस कर जाता है तो कथन दो भी सही है यानि हमारा option क्या सही है ये दोनों ही कथन सही है और इस पश्टी करण भी आपस में सही दिया गया है इस्तंधारियों की लाल रख्त कर कोशकाएं दू यतल आकरिती की होती है जब इन्हें पानी में डाल दिया जाता है तो जल में osmosis के कारण तेजी से इनको सिकाओं में प्रिवेस कर जाता है पानी और कुछी समय में ये फूल कर फड जाती है अगला प्रसंद देखेंगे after entering the human body through mosquito bite the malarial parasite जिसको हम क्या कहते है प्लाजमो डियम सोज initial multiplication in यानि मच्छर के काटने से सरीर में प्रिवेस करने के बाद प्लाजमो डियम प्रारंभी गुडन कहा पर सुरू करता है या दिखाता है तो इसका प्रारंभी गुडन जो होता है वो है liver में C option जो है इसका बिलकुल correct होगा malaria परजीवी का मनस्यों में पहला पढ़ाओ liver होता है अर्था जब परजीवी से युक्त मादा मच्छर मनुस्य की तवचा पर डंक मारती है तो खून की धारा में परजीवी चले जाते हैं रक्त प्रवा के माध्यम से यह एकरत में पहुँच जाते हैं जहां इनकी संख्या गुडित होकर हजारों लाखों में पहुच जाती है तब यह पुना रक्त की धारा में आकर सरीर में malaria उत्पन करते हैं अगला प्रसंद देखेंगे which one among the following Indian scientists proposed a theory for long distance transport of water in plant यानी किस भारती वैग्यानिक ने पादपों में लंबी दूरी तक जल के अभिगमन का सिध्धान्त प्रतिपादित किया था या प्रस्तावित किया था तो इसका सही उत्तर क्या है जेसी बोस भारती जीव भातिक बैग्यानी बायो फिजिशिस्ट ने पादपों के जल की लंबी दूरी के एगमन का सिध्धान प्रस्तावित किया जो की स्पंदन सिध्धान या पलसेशन थेओरी के नाम से जाना जाता है इसके तहट यह मानता है कि पादों में प्रकार के जटी लूत तक यानी जायलम की कोशिकाओं में होने वाले कांट्रेक्शन और एक्सपेंशन के कारण जल तथा आन्य खानिज पोसक लवण सीधे पादों के आधार या जणों से उच्चतम बिंदु तक पहुंच जाते है अगला प्रसंद देखेंगे की प्रदूसरण के लिए सूचक की तरह यानी इंडिकेटर की तरह कार करता है जो वाई बहुत बुरी तरह से सल्फर डायक्साइड दोरा प्रसूशित होती है वहाँ लाइकेन नहीं उग सकते हैं या अगर उगे भी हैं तो वो समाप्त हो जाते हैं अता जीन इस्थानों पर लाइकेन पूरते या अनपस्थित होते हैं वहाँ पर एसो टू का प्रदूसरण बहुत अधिक होता है अगला प्रसंद देखते हैं विच वन आप दा फालोविंग इस नौट एन एक्जाम्पिल आफ यू करियोटिक और लिजम इन में से कौन सा एक यू करियोटिक ज यू का उधारण नहीं है यू करियोटिक जीवों के अंतरगर जटिल कोसकी संद्रचना वाले जीव आते हैं जिनकी कोसिकाओं में एक निश्चित कुंद्रक पाया जाता है बैक्टिरिया एक प्रिकार का प्रोकरियोट है अर्थात इनकी कोसिका संद्रचना में ना भी हातु कौन सी होती, कई बार प्रस्थ नहीं है, कई परिक्षाओं में पूछा गया है, तो इसका सही उत्तर क्या है, मैगनीसियम, डी आपसन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा, क्लोरोफिल के केंदर में मैगनीसियम का एक परमाड होता है, क्लोरोफिल प्रकास में बैगनी, नीला तथा लाल लंक को ग्रहन करता है, क्लोरोफिल पतियों में हरे रंग का वरणक है, और इसके चार घटक है, क्लोरोफिल A, क्लोरोफिल B, कैरोटीन और जैन्थोफिल, अगला प्रस्थ नेखते हैं, दो स्टेटमेंट दिये हैं, उनके बारे में आपको सही उत्तर देना है, पौधों की ब्रद्धी पूर्ण उर्वरक से आबाद होती है, यानि ग्रोफ आप प्लांट ही स्मूथ विदक कम्पलीट फर्टिलाजर, और किसी पूर्ण उर्वरक में NPK जरूर होता है, तो ये दो कथन हैं, इनमें से सही क्या होग पौधों की इसमें तीन मुख्य पोसक पदात है, यानि नाइट्रोजन, फासपोरस और पोटैसियम पाया जाते हैं, ये तीनों पोसक पदात पौधों के विकास में अपने अपने तरीके से सहायता करते हैं, नाइट्रोजन पौधों की तेजी से ब्रद्धी में सहायक है, वहीं Phosphorus पौधों में स्टाज सुगर बनने में सहायता करता है और Potassium फल की गुडवत्ता, प्रोटीन के निर्माड और पौधों को रोग से लड़ने में सहायता प्रदान करता है तो दोस्तों आज के इस सेगमेंट मिता ही फिर अगले सेगमेंट में मिलते हैं नए कोस्चन के साथ में नमस्कार धन्यवाद